नमस्कार, जय CLC. I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar. हम लोग आज सॉल्यूशन करने वाले हैं टेस्ट सीरीज माइनर नंबर दो का, जिस, जिसके हमारे टॉपिक रहे थे relative motion and two dimension motion. दोनों बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और यूट्यूब पर CLC SIKAR के यूट्यूब चैनल पर हमने बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन और, अ, हर टॉपिक के अलग-अलग क्वेश्चंस, अ, सॉल्व सॉल्यूशंस हम लोगों ने पोस्ट किए हुए हैं, तो आप उनको विजिट करें। इन टॉपिक्स के लिए आपको एक बहुत ही अच्छा आइडिया लगेगा। आज का जो पेपर हुआ है उसके सॉल्यूशन की तरफ हम लोग चलते हैं और हमारा क्वेश्चन नंबर वन रहता है, the velocity of a projectile at a point B at, uh, at the point B is 2i minus 3j meter per second. The velocity in meter per second at point A is. यहाँ पर हम लोग को ये बोला है कि प्रोजेक्टाइल की इस B point पर जो वेलोसिटी है वो अपने को मेंशन कर रखा है, that is 2i minus 3j। तो उसका A point पर वेलोसिटी क्या रहेगा? तो सिंपल हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन के लिए जानते हैं कि हमारे पास सिचुएशन जो रहती है x component क्या रहेगा वही बना रहेगा, तो x component तो हमारे पास जो 2 है वो 2 ही रहेगा और इधर y component क्या हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है। ठीक है, तो इधर आपके पास सेम y component इधर क्या रहेगा हमारे पास पॉजिटिव रहेगा। कहने का मतलब आपके पास इस A point पर जो वेलोसिटी होनी चाहिए 2i x component same और y component जो है that should be in positive, तो 2i plus 3j, यानी कि A point पर जो वेलोसिटी अपने पार्टिकल की रहेगी या प्रोजेक्टाइल की रहेगी that will be 2i plus 3j, 2i plus 3j, option number हमारे पास बन जाएगा 4। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन, अच्छा सा क्वेश्चन है। हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारे पास क्वेश्चन ये बोल रहा है that the at the top, top of the trajectory of the projectile the values of dv vector upon dt and dv vector magnitude upon dt are. ठीक है, एक सिंपल सी, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, जिसमें आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पर ध्यान रखनी है। यहाँ पर rate of change of velocity vector अपने को पूछा हुआ है, ठीक है, तो rate of change of velocity vector इसके लिए अपने को बात करनी है। तो rate of change of velocity vector क्या होता है, हम लोग जानते हैं d v vector upon d t को हम लोग बोलते हैं एक्सेलरेशन, और हम लोग जानते हैं प्रोजेक्टाइल का जो एक्सेलरेशन है that is g in downward direction. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास पहले, पहली जो सिचुएशन गिवन है इसमें dv vector upon dt which is rate of change of velocity vector, it is acceleration and it is acceleration of projectile is g। But दूसरा जो पूछा गया है ये अपने पास क्या है, that is d by dt of the magnitude of velocity vector. अब अपन प्रोजेक्टाइल के लिए जानते हैं कि प्रोजेक्टाइल के टॉप मोस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड रहता है, वेलोसिटी वेक्टर का मैग्नीट्यूड ये कितना रहता है अपने पास, u cos theta. ठीक है, और ये टाइम इंडिपेंडेंट है। कहने का मतलब अपने को बेसिकली पूछ रखा है d v vector magnitude upon dt, but top most point के लिए At the top of the trajectory, top of the trajectory आपके पास v का जो मैग्नीट्यूड रहता है वो कितना है, u cos theta है, यानी कि we need to do, uh, d by dt of u cos theta, ठीक है, u cos theta, ये u cos theta term time से इंडिपेंडेंट क्वांटिटी है। टाइम से इंडिपेंडेंट होने का मतलब इसमें t का कोई फंक्शन नहीं है, तो इसका जो डिफरेंशिएशन होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी कि हमारे पास अभी अगर अपन इस सिचुएशन में बात करते हैं तो अपने पास इधर इसका, इसकी वैल्यू या इसका आंसर क्या रहेगा, this will be g, और इसका सॉल्यूशन क्या रहेगा हमारे पास, जीरो। तो अपना आंसर रहेगा आंसर नंबर 2 जी एंड जीरो। बहुत सिंपल सी बात है, बट this is, इसको हम लोग ये बोल सकते हैं कि rate of change of velocity vector, वेग सदिश में परिवर्तन की दर, और ये है स्पीड, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी या वेग का जो परिमाण होता है उसको क्या बोलते हैं, चाल बोलते हैं। तो ये चाल में परिवर्तन की दर है, ये वेग में परिवर्तन की दर है। यहां पर टॉप मोस्ट पॉइंट पर u cos theta constant रह जाएगा, तो अपने पास डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तो अपने पास अगली सिचुएशन रहती है। अगली सिचुएशन में हमें a car is going in north east at 80 kilometre per hour and car B is going in south east at 60 kilometre per hour, ठीक है। एक कार अपने पास दे रखी है, कार ए जो है वो किधर जा रही है, अपन डायरेक्शंस बना लेते हैं। Let's say ये अपनी नॉर्थ डायरेक्शन है, ये अपने पास क्या है, ईस्ट डायरेक्शन है, ये अपने पास क्या है, इधर अपने पास साउथ डायरेक्शन है, इधर अपने पास वेस्ट डायरेक्शन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इधर car A is going in north east, north east अपने पास रहेगा इधर की तरफ, ये जा रही है कार कितने से, 80 किलोमीटर पर आवर से इधर जा रही है, ठीक है। And car B is going south east, south east किधर जाएगा, ये साउथ ईस्ट अपने पास इधर रहा, और कार इधर से इधर कितने से जा रही है, 60 किलोमीटर अपने पास क्या हो जाएगा पर आवर से ये कार इधर जा रही है। The direction of velocity of A relative to B, direction of velocity of A relative to B, यानी कि अपने पास बात करनी है अपने को वी ए बी वेक्टर, इसको क्या लिखेंगे अपन, वी ए वेक्टर माइनस क्या हो जाएगा, V B vector. The direction of velocity of A relative to B will make angle alpha with the north, then tan alpha will be, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अगर अपन यहाँ पर ये अपनी कार ए है तो ए के बारे में बात कर रहे हैं, ये अपने पास कार कौन है, बी है। तो वी ए वेक्टर की बात करूं तो वी ए वेक्टर अपने पास बनेगा इधर, ये 45 डिग्री नॉर्थ ईस्ट है, 45 रहेंगे, ये एंगल भी अपने पास कितना रहेगा, 45 डिग्री रहेगा, ठीक है। तो इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो वी ए की का जो मैग्नीट्यूड बनेगा वो कितना बन जाएगा मेरे पास, V A 80 cos 45, cos 45 का मतलब 80 बाई रूट टू, ये हो जाएगा आई कैप, प्लस ये हो जाएगा मेरे पास 80 बाई रूट टू, ये बन जाएगा जे कैप। इस 80 का इधर वाला component 80 by root two J cap उस डायरेक्शन में। उसी तरह से अगर मैं यहां पर वी बी की बात करूं तो इसका इधर कंपोनेंट 60 का इधर वाला कंपोनेंट 60 cos 45, 60 cos 45 क्या हो जाएगा, 60 बाई रूट टू। तो ये बन जाएगा मेरे पास 60 upon root two I cap, और इधर इसका इधर कंपोनेंट बनेगा 60 साइन 45, तो ये बनेगा मेरे पास 60 sine 45 by root two J cap, but इसकी डायरेक्शन क्या है, डायरेक्शन अपनी नेगेटिव डायरेक्शन है, तो ये इधर है। अब अपने को कैलकुलेट करना है V A B vector, that is V A vector minus V B vector, यानी कि अपने को यहां पर इसको सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करना है तो अपने पास जो इक्वेशन बनेगी इसमें से ये सब्ट्रैक्ट होगा, तो इसकी value V A B that is equal to V A vector minus V B vector. इसकी जो सिचुएशन बनेगी इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो this will be 20 upon root two I cap, और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये दोनों ऐड हो जाएगा और ये टर्म बन जाएगी अपने पास प्लस 140 अपॉन रूट टू, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, जे कैप। तो वी ए बी का मैग्नीट्यूड अपने पास ये आ गया, ठीक है। अब अपने को बोला है that the velocity of A relative to B, जो अपना वी ए बी है, ठीक है, V A vector minus V B vector, simple सी बात चल रही है, जिसमें makes angle alpha with the north, north से ये जो रिलेटिव वेलोसिटी बन रही है, जो भी जो भी बन रही है, V A minus V B की अगर अपन बात करें तो ये रहा मेरे पास कितना वी ए, ये वी बी है, तो वी बी अपना माइनस में किधर जाएगा, अपने पास इसको माइनस करेंगे तो इसको नेगेटिव करके अपन इधर डाल देते हैं, तो ये अपने पास क्या हो जाएगा, माइनस वी बी वेक्टर, और इन दोनों का रिजल्टेंट कुछ ऐसा बनेगा, ये अपने पास माइनस वी बी, ये अपने पास वी ए, इन दोनों का रिजल्टेंट इधर बनेगा, तो ये अपने पास हो गया कुछ एंगल अल्फा, ठीक है। पैरेललोग्राम से अपन ने वी ए वेक्टर और माइनस वी बी वेक्टर को क्या किया है, ऐड किया है। इसका एंगल नॉर्थ से अल्फा बन रहा है, नॉर्थ से अगर एंगल अल्फा बन रहा है यानी कि अपने पास बेसिकली वाई एक्सिस से एंगल अपने को कैलकुलेट करना है। तो वाई एक्सिस से बनने वाला एंगल क्या होता है, टेन अल्फा वाई एक्सिस से एंगल है, यानी कि एक्स कंपोनेंट ए एक्स अपॉन क्या हो जाएगा, A Y, angle from Y axis. तो इसकी अगर अपन बात करें तो ये कितना बनेगा मेरे पास, 20 अपॉन अंडर रूट टू अपॉन कितना हो जाएगा ये 140 अपॉन कितना हो जाएगा under root two, under root two से अंडर रूट टू कैंसिल, 20 से 40 सेवन टाइम्स कैंसिल। तो अगर अपन यहाँ पर टेन अल्फा की बात करें तो टेन अल्फा कितना हो जाएगा वन बाई सेवन। ठीक है, एक सिंपल क्वेश्चन, यहां पर आपको बेसिकली वाई एक्सिस से एंगल बोलना है, तो वाई एक्सिस से एंगल कितना होता है, tan theta is equals to A X upon A Y. अगर एक्स एक्सिस से एंगल बोला हो तो वो कितना हो जाएगा हमारे पास A Y upon tan theta will be equals to A Y upon A X. ठीक है, तो अपने पास टेन अल्फा की जो वैल्यू बनेगी that will be one upon seven, one upon seven अपना जो आंसर रहेगा that will be answer number 1। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है अपने को, देखो, this is a body is thrown horizontally with velocity under root two G H, ठीक है, रूट टू जी एच वेलोसिटी से अपन एक बॉडी को हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट कर रहे हैं from the top of a tower of height H, ठीक है, एक टावर से कुछ root two G H velocity से हॉरिजॉन्टली अपन किसी ऑब्जेक्ट को फायर कर रहे हैं, ठीक है, And it strikes the ground through the foot of the tower at distance x from the tower. ठीक है, okay, the value of x is, अपने पास ये रहा कुछ h height का टावर, इधर से h हाइट के टावर से किसी वेलोसिटी, किसी पार्टिकल को अपन u velocity से कुछ डिस्टेंस पर इस तरह से हॉरिजॉन्टली इस तरह से फायर करते हैं तो ये कितनी डिस्टेंस पर जाता है, इसको अगर अपन इसकी रेंज बोल दे, r अगर इसकी रेंज हो तो r का इक्वेशन क्या होता है, r होता है हमारे पास u अंडर रूट ये रहेगा 2h अपॉन g। अब अपने को r की बात करते हैं तो r की वैल्यू आपको क्वेश्चन में कैलकुलेट करनी है और इसने u जो है फायरिंग वेलोसिटी अपने को पहले से गिवन है, इसने पहले से जो फायरिंग वेलोसिटी दे रखी है u की value that is under root two G H, u की वैल्यू। यहां पर वस्तु को h ऊंचाई की मीनार से क्षैतिज दिशा में इतने वेग से प्रक्षेपित किया जाता है, यानी कि हॉरिजॉन्टली जो वेलोसिटी है that u is root two G H. आगे बात करते हैं, इधर ये टर्म कितनी चल रही है टू एच अपॉन जी, तो अंडर रूट जी से under root g cancel, under root two h under root two h का मल्टीप्लीकेशन अपने पास रिजल्ट क्या बनेगा टू एच। तो अपना सॉल्यूशन रहेगा, आंसर रहेगा इसका कितना टू एच। ठीक है, आंसर नंबर थ्री इसके क्वेश्चन नंबर फोर्थ के लिए करेक्ट ऑप्शन रहेगा। अब आगे बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है हम लोग को, the equation of project of a projectile is y is equals to 16x minus 5x square upon 4, the horizontal range is। यहां पर एक प्रक्षेप्य की गति का समीकरण अपने को दिया है और उसकी क्षैतिज परास अपने को ज्ञात करनी है। तो प्रक्षेप्य के लिए अगर अपन देखें तो प्रक्षेप्य का समीकरण क्या होता है, y अगर अपन इसका मूल समीकरण देखें तो ये क्या होता है, x tan theta one minus x upon r, ये अपने पास प्रक्षेप्य का समीकरण रहता है। ठीक है, अब अपने को ऐसा समीकरण चाहिए तो इस समीकरण में अपने को यहां पर क्या करना है, इस इक्वेशन जो अपने को दे रखी है उस इक्वेशन को अपने को इस तरह से अरेंज करना पड़ेगा। कहने का मतलब यहां पर ब्रैकेट में अपने पास वन आना चाहिए। जैसे अपन देखें y कितना गिवन है अपने को, y दिया है अपने पास 16x, इधर सॉरी माय मिस्टेक, अपने को इक्वेशन जो दे रखी है वो कितनी है 16x minus five x square upon कितना हो जाएगा फोर, ये इक्वेशन दे रखी है। तो आपको इस इक्वेशन को इस तरह से अरेंज करना पड़ेगा कि यहां पर ब्रैकेट में पहली टर्म जो बने वो वन बने, यानी कि x की जो भी टर्म है आपको पूरा उसको क्या करना पड़ेगा, कॉमन लेना पड़ेगा। तो यहां से अगर मैं यहां पर y 16x पूरा कॉमन लेता हूं तो 16x कॉमन लेने पर यहां पर अपने पास टर्म क्या हो जाएगी वन माइनस ये हो जाएगा मेरे पास 5x स्क्वायर अपॉन फोर और इधर आपके पास क्या हो जाएगा 16x का क्या हो जाएगा डिवाइड होगा। ठीक है, तो अब अपने पास एक x से x कैंसिल और अपनी जो इक्वेशन बन जाएगी वो इक्वेशन क्या बन जाएगी y बराबर 16x one minus five x upon कितना हो जाएगा सिक्सटीन इंटू फोर, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर। ठीक है, अब इसको मैं आगे बढ़ाता हूं तो अपने पास इक्वेशन बनेगी सिक्सटीन एक्स वन माइनस, इसको लिख सकते हैं एक्स अपॉन सिक्सटी फोर बाई कितना हो जाएगा फाइव, सिक्सटी फोर बाई फाइव। अब इसका कंपैरिजन अपन यहां पर करते हैं, ऐसा रख दिया y की जगह पर y, अपने पास x tan theta, x tan theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहां पर सिक्सटीन हो जाएगी। तो tan theta की वैल्यू अपने पास सिक्सटीन, आगे चलते हैं वन की जगह पर वन माइनस एक्स की जगह पर x और r की जगह पर हमारे पास कितना बन रहा है सिक्सटी फोर अपॉन फाइव बन रहा है। तो अगर अपन यहाँ पर रेंज की बात करनी है तो रेंज कितनी हो जाएगी हमारे पास सिक्सटी फोर अपॉन फाइव। ठीक है, तो सिक्सटी फोर अपॉन फाइव का अगर अपन बात करें तो सिक्सटी फोर अपॉन फाइव जो बनेगा ये कितना बनेगा अपने पास ट्वेल्व पॉइंट एट, बारह पंजे साठ और ये हो जाएगा अपने पास twelve point, twelve point eight metre. ठीक है, तो सिंपल ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए तो आपको इस तरह से इक्वेशन को क्या करनी है, अरेंज करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमें बोल रहा है कि इधर a ship A is moving westward, ठीक है, शिप ए जो है वो वेस्ट में जा रहा है with speed ten kilometre per hour. ठीक है, a ship B hundred kilometre south of A, ठीक है, is moving northward with speed ten kilometre per hour. ठीक है, the time after which the distance between them become shortest. एक जहाज पश्चिम की ओर दस किलोमीटर पर आवर की चाल से गति कर रहा है और ए के दक्षिण में, ठीक है, सौ किलोमीटर दूरी पर दूसरा जहाज बी उत्तर की ओर सौ दस किलोमीटर प्रति प्रति घंटा की रफ्तार से ये चाल से गति कर रहा है, तब कितने समय पश्चात उनके दोनों के मध्य दूरी न्यूनतम हो जाएगी। ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए अपने को पहले एक सिस्टमेटिक अपन डायग्राम बना लेते हैं। ये रहा अपने पास डायग्राम। ठीक है, इधर यहां पर अगर अपन देखें तो ये अपने पास कौन हो गया, ये शिप ए हो गया, और ये किधर मूव कर रहा है, वेस्ट में मूव कर रहा है। तो वेस्ट इस डायग्राम में अगर अपन यूं बनाए तो ये रहा मेरे पास नॉर्थ, ये रहा मेरे पास साउथ, इधर रहा मेरे पास ईस्ट और इधर रहा मेरे पास वेस्ट। ठीक है, ये शिप जो है वो 10 किलोमीटर पर आवर से वेस्टवर्ड मूव कर रहा है, यानी कि वेस्ट डायरेक्शन में वी ए या वेलोसिटी ऑफ ए ये कितना है अपने पास 10 किलोमीटर पर आवर, ये इधर जा रहा है वी ए। अब बी कहां पर है, इसने बोला है कि बी जो है वो यहां से 100 किलोमीटर डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, 100 किलोमीटर ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। और ये जो बी है, ये वी बी इसकी जो दे रखी है ये नॉर्थ डायरेक्शन में, A is moving north, B and ship B 100 kilometre south of A is moving northward with speed of 10 kilometre per hour. तो ये जो बी है ये 10 किलोमीटर पर आवर से इधर की तरफ मूव कर रहा है। डन, कोई दिक्कत नहीं है। तो after which the time after which distance between them becomes minimum. तो मिनिमम डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप इनकी रिलेटिव मोशन की अपन बात करेंगे। अपन यहां पर इस डायग्राम में कैलकुलेट करेंगे V B A। V B A का मतलब अपन V B vector, V B vector minus V A vector यहां पर सॉल्व करेंगे। कहने का मतलब relative velocity of B with respect to A अपने को यहां पर कैलकुलेट करना है। उससे ये क्वेश्चन में क्या होगा वो अपन बात करेंगे। अगर मैं इस डायग्राम में देखूं तो अपने पास वी ए की डायरेक्शन ये हो गई, this is V A, ठीक है। अपने पास वी बी की डायरेक्शन ये हो गई, वी बी। एक वेक्टर को पैरेलल शिफ्ट करने में उसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो ये वी ए वेक्टर है, ये वी ए वेक्टर इसको उठाया अपन ने, इसको यहां पर लेके आए पैरेलली, तो वी ए वेक्टर उधर की तरफ। ये वीबी वेक्टर इसको उठा के लेके आए, वीबी वेक्टर यहां पर इसको लेके आए, ये वीबी वेक्टर इधर की तरफ। आपको डायग्राम में कैलकुलेट करना है VB vector minus VA vector. VB vector minus VA vector, तो अपन क्या कर देते हैं, इस वीए को इधर कर देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ वीए वेक्टर, ठीक है। इन दोनों का रिजल्टेंट एडिशन आपका रहेगा ये, और ये डायरेक्शन आपके पास रहेगी वीबीए वेक्टर की। ये कौन हो जाएगा अपना वीबीए वेक्टर। कहने का मतलब इस सिचुएशन में आपके पास ये जो बन रहा है इसका मैग्नीट्यूड कितना है अपने पास 10 है, इसका मैग्नीट्यूड 10 है, ये तो ये ये साइड 10 की है तो ये साइड भी कितनी की हो जाएगी 10 की, और ये एंगल जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 45 डिग्री हो जाएगा। This was because this is 10 and this is also 10, this angle will be 45 degree, ठीक है। तो बेसिकली अभी ये जो डायरेक्शन बन रही है इसको अगर अपन देखें तो अपने पास इस डायरेक्शन को यहां से उठा के मैं इधर लेके जाता हूं तो ये नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आ रहा है। कहने का मतलब ए के रेस्पेक्ट में बी जो है वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो अपन अब वापस डायग्राम बनाते हैं, तो इस डायग्राम को क्लियरली बनाते हैं और अब अपन बात करते हैं किसके रेस्पेक्ट में, ये रहा अपना ए। इस ए के रेस्पेक्ट में बात हो रही है, ए के रेस्पेक्ट में बी यहां पर है, ये डिस्टेंस अपने पास कितनी है 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है, और ए के रेस्पेक्ट में बी जो है वो इधर की तरफ, इधर की तरफ कुछ वेलोसिटी से जा रहा है। ये एंगल इसका हॉरिजॉन्टल से ये एंगल कितना है, ये एंगल 45 यहां पर बन रहा है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। अब इसका मैग्नीट्यूड अगर बोले तो इसका मैग्नीट्यूड ये अपने पास 10 है, ये अपने पास 10 है, तो ये इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा 10 रूट टू हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों वेक्टर किस पर है 90 डिग्री के एंगल पर है। 90 डिग्री के एंगल पर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी under root of 10 square plus 10 square 10 root two, ठीक है। तो ए के रेस्पेक्ट में बी जो है वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये इधर की तरफ यूं जा रहा है, और इसकी वेलोसिटी कितनी है अपने पास, इसकी वेलोसिटी है 10 अंडर रूट टू, 10 अंडर रूट टू से इधर जा रहा है। तो अपने को ये पूछा है कि कितने टाइम के बाद यहां पर इनके बीच में डिस्टेंस जो है वो मिनिमम हो जाएगी। कहने का मतलब डिस्टेंस मिनिमम की कंडीशन, अगर मैं यहाँ से डिस्टेंस मिनिमम कहना चाहता हूँ तो ए से मिनिमम डिस्टेंस बी की कब होगी, जब अपन ए से यहाँ पर इस पर साइड में परपेंडिकुलर डाले, ये वाली ए और बी के बीच में डिस्टेंस मिनिमम होगी। ठीक है, इस डिस्टेंस मिनिमम होने के लिए इस बी को यहाँ से कितना चलना पड़ेगा, कुछ एक्स चलना पड़ेगा। तो x के लिए अगर अपन बात कर लेते हैं तो ये x distance जो है वो x कैसे रहेगा, ये एंगल 45 है, ये एंगल कितना हो गया 45, ये एंगल 90 डिग्री, तो 90 के सामने ये आ गया हाइपोटेनियस और 45 के सामने ये हो गया आपके पास परपेंडिकुलर, तो ये हो गया अपने पास बेस। तो अपन देख सकते हैं x upon 100 that will, that will be equals to, this will be perpendicular, this will be base, x upon 100 will be equals to cos 45, यानी कि x की वैल्यू अगर अपन देखें तो ये हो जाएगा 100 cos 45 that is 100 upon under root 2। ठीक है, या इसको मैं लिख सकता हूं ये कितना हो जाएगा 50 अंडर रूट 2। ये डिस्टेंस आपके पास 50 अंडर रूट 2 हो गई है। ठीक है, 50 अंडर रूट 2 डिस्टेंस को ये कितने से ट्रेवल कर रहा है, बी कितने से ट्रेवल कर रहा है, बी ट्रेवल कर रहा है इसको कितने से, 10 अंडर रूट 2 से। ठीक है, तो अगर लगने वाले टाइम की बात करें तो this will be x upon क्या हो जाएगा हमारे पास VBA, x distance travel करनी है अपने को 50 अंडर रूट 2 और ए के रेस्पेक्ट में बी जो चल रहा है वो कितने से चल रहा है, 10 अंडर रूट 2 से चल रहा है, तो रूट 2 से रूट 2 कैंसिल, 10 से 50 cancel, this will be 5 R. एक सिस्टमेटिक क्वेश्चन है, कभी भी मिनिमम डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस जो है आप इनको रिलेटिव वेलोसिटी से सॉल्व करें, चीजें थोड़ी सी आसान हो जाती है। और ये अपने पास क्या रह जाएगा इसका answer, that will be 5 R. 5 R will be the, the minimum time या time at which their distance will be minimum. वह समय होगा, 5 घंटे वह समय होगा जब उनके बीच में जो दूरी है वो न्यूनतम होगी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेगा, this will be a ball is thrown from rear end of the compartment to the front end which is moving at a constant horizontal velocity. ठीक है, an observer A sitting in the compartment and another observer B standing on the ground draw the trajectory they will have. ठीक है, एक नियत क्षैतिज वेग से गतिशील रेलगाड़ी के एक डिब्बे के पिछले सिरे से अगले सिरे की ओर एक गेंद को फेंका जाता है। ठीक है, तो डिब्बे में बैठा एक प्रेक्षक ए, एक ए प्रेक्षक है जो डिब्बे में बैठा हुआ है और पृथ्वी पर खड़ा दूसरा प्रेक्षक इस गेंद का पथ चित्रित करते हैं तो उनके चित्रों में होगा। ठीक है, इसको वैसे तो सिंपल अपन सॉल्व कर सकते हैं पर मैं इसको ऐसे ही समझा रहा हूं। ये अपने पास रेलगाड़ी यहाँ से अपन ने एक प्रक्षेप पे ऐसे फायर किया है, ठीक है, तो ये इस तरह से यूँ चल के यहाँ पर आगे आगे गिरता है। ठीक है, एक आदमी इसी के अंदर बैठा हुआ है और एक आदमी इसको बाहर से ड्रॉ कर रहा है। रेलगाड़ी आगे जा रही है तो आगे जा रही है तो ये बाहर वाले के लिए जो हॉरिजॉन्टल रेंज क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, बट वर्टिकली अगर अपन बात करें तो दोनों को वर्टिकली हाइट क्या लगेगी, सेम लगेगी, क्योंकि ट्रेन चल रही है, ट्रेन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चल रही है, तो ट्रेन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की वजह से अगर ट्रेन वाला इसका ट्रेजेक्टरी ड्रॉ करेगा तो इसका ट्रेजेक्टरी जो रहेगा उसमें और बाहर जो आदमी खड़ा हुआ है उसके, उसने जो ट्रेजेक्टरी ड्रॉ करी है उसमें जो डिफरेंस होगा वो ये होगा कि प्रोजेक्टाइल के लिए, ट्रेन वाला आदमी के लिए तो प्रोजेक्टाइल you से ही चल रहा है, ठीक है, ट्रेन वाले आदमी के लिए तो प्रोजेक्टाइल you से ही गया है, पर बाहर वाले आदमी के लिए प्रोजेक्टाइल के पास में एक you velocity है, पर उसके साथ साथ उसको ट्रेन की वेलोसिटी भी उसको आगे पुश कर रही है, जिसकी वजह से उसकी हॉरिजॉन्टल रेंज जो रह जाएगी वो दोनों के लिए अलग-अलग हो जाएगी। But acceleration due to gravity तो अपने पास दोनों केसेस में क्या रहेगा, जी रहेगा, तो इनकी हाइट क्या रहेगी, सेम रहेगी। कहने का मतलब इनको वर्टिकल रेंज जो ऑब्जर्व होगी वो सेम होगी, बट हॉरिजॉन्टल रेंज जो होगी वो क्या होगी, अलग ऑब्जर्व होगी। The equal vertical ranges but different horizontal ranges. हमारे पास सिचुएशन जो रहेगी दोनों को वर्टिकल रेंज सेम ऑब्जर्व होगी बट हॉरिजॉन्टल रेंज क्या रहेगी, अलग रहेगी। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन है, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Question number eight. Question number 8 हमें बोल रहा है a ball is thrown vertically upward with a velocity 10 meter per second from a building of height 100 meter. The maximum height attained by the ball above the ground. एक गेंद को 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से 100 मीटर ऊंची इमारत से अपन ने ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया गया है। ठीक है, तो गेंद से, गेंद द्वारा पृथ्वी से प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई कितनी होगी? ठीक है, तो अपने पास टावर की हाइट कितनी है, टावर की हाइट अपने को पहले से दे दी है, ये कितनी है, 100 मीटर की। बॉल को अपन ने फायर किया ऊपर की तरफ और कुछ कितने से, 10 मीटर पर सेकंड से फायर किया है, जिसकी वजह से ये गेंद ऊपर जाएगी। ठीक है, तो इसकी यहाँ से ये वाली हाइट की बात करें तो ये कितना होता है, U square upon two G रहेगा। तो you square ये हो जाएगा 10 का स्क्वायर अपॉन 2 इंटू ये कितना हो जाएगा 10, 10 से एक 10 कैंसिल, 10 बाई 2 ये कितना हो जाएगा 5। पर हाइट, टावर की हाइट अपने को पहले से कितनी दे रखी है, 100 दे रखी है, तो अपने पास टोटल हाइट जो हो जाएगी 100 तो ये और 5 ये, टोटल हाइट जो रह जाएगी that will be 105 metre. Done. Simple question. इसने पूछा है कि maximum height attain by the ball above the ground, तो 5 मीटर तो उसकी खुद की हाइट है फेंकने से, और 100 मीटर किसकी हाइट है, टावर की हाइट है, तो टोटल कितना हो जाएगा हमारे पास 105 मीटर। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 जो है वो हमारे पास rain is falling vertically downward with the speed of 4 kilometre per hour. ठीक है, ओके, रेन वर्टिकली डाउनवर्ड है। A girl moves on the straight road with the speed of 3 kilometre per hour. ठीक है, the apparent velocity of rain with respect to girl will be. तो अपने पास क्या हो रहा है, रेन वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, तो ये रहा अपने पास we are vector. Girl इधर की तरफ चल रही है, then velocity of man is in this direction. ठीक है, अपने को velocity of rain, velocity of rain with respect to man की बात करनी है, तो velocity of rain with respect to man that is equal to velocity of rain minus velocity of man.
यही होगा। वर्षा का व्यक्ति के सापेक्ष चाल, वर्षा की चाल माइनस वर्षा का वेग माइनस व्यक्ति का वेग, ठीक है। तो अपने को ये कैलकुलेट करना है। इस कैलकुलेट करने के लिए वीआर को पॉजिटिव रखते हैं और वीएम को क्या कर देते हैं, नेगेटिव कर देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा अपना माइनस वीएम। इधर से अगर इन दोनों को ऐड करते हैं, वीआर और माइनस वीएम को अपन ऐड करते हैं, वीआर और माइनस वीएम को ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा अपने पास वीआरएम वेक्टर, और इसकी वैल्यू अपने को क्या करनी है, पता करनी है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है। इसकी वैल्यू वीआर की वैल्यू कितनी दी हुई है, rain, rain falling vertically down, rain 4 से गिर रही है और girl moves on a straight road with 3 kilometre per hour, इसका मैग्नीट्यूड 3 है तो इसका मैग्नीट्यूड भी कितना रहेगा, 3 रहेगा, ठीक है, because these are negative vectors जिनका मैग्नीट्यूड सेम डायरेक्शन अपोजिट, ठीक है। तो ये 4 हो गया, ये अपने पास 3 हो गया, ये अपने पास हाइपोटेन्यूज हो रहा है, तो अपन यहां पर देख सकते हैं कि वी आर एम का जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, under root of 4 square plus कितना हो जाएगा 3 स्क्वायर, because ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है वेलोसिटी का, तो अपने पास इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 5। तो रिजल्ट जो रहेगा that is 5, 5 kilometre per hour. Question number 9, result is 5। एक सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, आप इसको एक वेलोसिटी डायग्राम इस तरह से अपन बना के इसको सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। इक्वेशन नहीं भी यूज करें तो भी यहां पर आप डायरेक्टली इस डायग्राम से ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, question number 10। Question number 10, question number 10 हमको ये बोल रहा है, a swimmer wishes to cross a 500 metre wide river flowing at a rate of, uh, 5 kilometre per hour, ठीक है, okay. His speed with respect to water is 3 kilometer per hour. The minimum possible time to cross the river is, ठीक है, अपने पास रिवर जो चल रही है, रिवर कितने से फ्लो कर रही है, रिवर की जो, अ, स्पीड है, सारी बातें यहाँ पर अपन मैप कर देते हैं। रिवर की विड्थ ये है अपने पास कितना, 500 मीटर। एक अपने को इस रिवर को क्रॉस करना है तो यहां से अपन इधर ये लाइन खींचते हैं, ये अपने पास ए पॉइंट है, ये अपना बी पॉइंट है, इस पर स्टडी करेंगे अपन, ठीक है। तो river flowing at a rate of 5 kilometre per hour, यहां पर रिवर, रिवर जो 5 किलोमीटर पर आवर से फ्लो कर रही है, ठीक है। और आदमी जो स्विमिंग वेलोसिटी है या with respect to river, swimming हमेशा कहां पर होती है, विद रेस्पेक्ट टू रिवर होती है, तो ये आपको स्विमिंग वेलोसिटी गिवन है। तो आदमी की swimming velocity 3 kilometre per hour है, तो मिनिमम पॉसिबल टाइम पूछा है। मिनिमम पॉसिबल टाइम के लिए आदमी को सीधा सीधा इधर की तरफ जंप करना पड़ेगा। तो वी एम आर जिसकी वैल्यू अपने पास कितनी है, 3 है, वो इधर रहेगा, रिवर इसको आगे की तरफ पुश करेगी और अर्थ के रेस्पेक्ट में ये आदमी किसी इस जगह पर जाएगा। ये जो डायग्राम हमारे पास रहता है, ये डायग्राम रहता है मिनिमम टाइम में, मिनिमम टाइम में रिवर क्रॉस करने के लिए, जिसमें आदमी को जंप सीधा करना है, स्विमिंग वेलोसिटी आदमी की इधर रहेगी, रिवर वेलोसिटी इधर, और अर्थ के रेस्पेक्ट में, अर्थ के रेस्पेक्ट में आदमी की जो वेलोसिटी बनेगी वो इधर की तरफ बनेगी। तो बेसिकली अपने पास वीएमआर ये है इधर की तरफ, ये 3 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, ये हो गया अपने पास 5 किलोमीटर पर आवर, और आदमी की वेलोसिटी ग्राउंड के रेस्पेक्ट में इधर रहेगी, वो इधर लेके जाएगा। तो अब इधर की जो वेलोसिटी है, इधर जो वेलोसिटी है in vertical, in this direction along AB, AB के अलोंग जो वेलोसिटी है जो कितनी है, 3 है, ये तो इसको रिवर क्रॉस करवाने में हेल्प करेगी, और इधर वाली जो वेलोसिटी है वो इसको आगे भेजेगी, ठीक है। तो बेसिकली आदमी को रिवर क्रॉस करवाने के लिए जो रेस्पॉन्सिबल वेलोसिटी रहेगी वो कितनी रहेगी, यहाँ पर 3 रहेगी, इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है, ठीक है। इधर अपने को डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करनी है, डिस्टेंस अपने को ट्रेवल करनी है कितनी, 500, ठीक है, 500 मीटर। इधर अगर अपन बात करते हैं तो अपने को आंसर मिनट में दिए हुए हैं, आंसर मिनट में दिए हैं तो अपने को चीजों को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। एक्चुअली अपने को डिस्टेंस जो ट्रेवल करनी है that is 500 metre, और अपने पास जो वेलोसिटी है, जो इसको velocity of man with respect to river, वो कितनी है अपने पास 3 किलोमीटर, ये अपने पास हो गया पर आवर, ये इसको रिवर क्रॉस करवाने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो 3 किलोमीटर पर आवर को अपन देखें तो 3 इंटू अपन इसको क्या लिख सकते हैं, this will be 5 by 18, तो ये हो गया मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो चलो सॉल्व कर लेते हैं। या मीटर पर सेकंड में क्यों बोलते हैं, इसने 10 मिनट बोला है ना, या सेकंड कैलकुलेट कर लेते हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं है। 3 इसको अपन लिख सकते हैं, ये 6 से कैंसिल होगा और ये कितना हो जाएगा 5 by 6, 5 by 6 metre per second, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपने को अगर टाइम कैलकुलेट करना है तो minimum time in which he can cross the river, तो टाइम कितना हो जाएगा, डी अपॉन अपने पास कितना हो जाएगा, वी एम आर। डी की वैल्यू कितनी है अपने पास 500 अपॉन, अगर अपन यहां पर बात करें तो वी एम आर की वैल्यू कितनी आ चुकी है 5/6, तो इसको ऊपर शिफ्ट करूंगा तो ये बन जाएगा मेरे पास 500 इंटू 6 अपॉन कितना हो जाएगा 5, इसको इससे कैंसिल करेंगे ये बनेगा 100, तो टाइम आपके पास बन रहा है 600, बट अपन इसको मीटर पर सेकंड में बोला था तो ये अपने पास कितना हो जाएगा 600 सेकंड आ जाएगा। 600 सेकंड का मतलब कितना हो जाएगा 10 मिनट, 600 सेकंड्स, 10 मिनट्स में रिवर क्रॉस हो जाएगी। तो यहां पर अपने पास क्या रह जाएगा, रिवर को क्रॉस करने के लिए मिनिमम टाइम क्या रहेगा 10 मिनट, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर अपन बात करते हैं यहाँ पर 11। A man can swim in still water with a speed of 2 meter per second. Man can swim बोला है, इसका मतलब ये है कि ये उसकी रिवर के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी है। स्टिल वाटर में भी अगर स्विमिंग कर रहा है तो वो स्विमिंग हमेशा रिलेटिव टू the water होती है। तो स्विमिंग वेलोसिटी जब भी दी हुई है, ये आपको दिया हुआ है V M R, velocity of man with respect to river.
Man want, if he wants to cross the river of water current speed root three metre per second. अभी पानी जो फ्लो कर रहा है वो root three metre per second से फ्लो कर रहा है अलोंग शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ। अब शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ जो अभी पिछला डायग्राम क्रिएट किया था अपने पास, ये रहा पॉइंट ए, ये अपने पास है पॉइंट बी, और शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ रहता है ये ए और बी आमने सामने वाले पॉइंट। उसके लिए आपको स्विम करके इधर जाना पड़ेगा। स्विम करके इधर जाना है यानी कि आपका जो टू मीटर पर सेकंड है स्विमिंग वेलोसिटी इधर की तरफ होना चाहिए। रिवर आपको इधर की तरफ पुश करेगी और रिवर की वेलोसिटी कितनी देर की अपने को रूट थ्री, और स्विमिंग आप इधर करेंगे, रिवर आपको इधर पुश करेगी, जिसकी वजह से अर्थ के रेस्पेक्ट में आप स्ट्रेट लाइन पर मूव करेंगे। ठीक है, तो आपको बेसिकली ये पूछा है कि आदमी को वाटर करंट से, ऑप्शंस में देख रहे हैं तो वाटर करंट से किस एंगल पर उसको स्विम करना चाहिए। तो let's say ये एंगल मेरे पास क्या हो, थीटा हो, ये एंगल थीटा है। तो अपना जो डायग्राम बन रहा है वो क्या है, इधर स्विमिंग वेलोसिटी टू, इधर river velocity that is root three. Earth के रेस्पेक्ट में आपकी ये वेलोसिटी बनेगी जो आपको स्ट्रेट लाइन पर रिवर क्रॉस कराएगी। ठीक है, अगर ये एंगल मेरे पास थीटा है तो मैं इस थीटा की वैल्यू देख सकता हूं that theta इधर ये परपेंडिकुलर 90 डिग्री, तो ये हो जाएगा हाइपोटेनियस। तो यहां पर अगर अपन बात करें sine theta that will be equals to root three upon कितना हो जाएगा टू। भाई थीटा के सामने परपेंडिकुलर, 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनियस, तो sine theta that will be root three by two, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, this is 60 degree. Theta की वैल्यू 60 डिग्री आ गई है, तो ये एंगल आपका 60 डिग्री है। पानी किधर फ्लो कर रहा है, इधर फ्लो कर रहा है, पानी इधर फ्लो कर रहा है, तो यहां से ये तो 90 डिग्री और उसके आगे ये 60 डिग्री, तो बेसिकली यहां से 90, दिस 90 डिग्री और ये आपके पास 60 डिग्री, ये कुल जो रहेगा वो हमारे पास कितना हो जाएगा 150 डिग्री। तो man should swim at 150 degree from the water current. तो हमारे पास वाटर करंट से आदमी को जो स्विम करना है that is at 150 degree. Done. तो सिंपल सी सिचुएशन है। दोनों क्वेश्चन अपन ने देखे, एक एक क्वेश्चन जो था पिछला क्वेश्चन वो मिनिमम टाइम में रिवर क्रॉस करने का था, अभी वाला जो क्वेश्चन है वो क्या है, मिनिमम डिस्टेंस में रिवर क्रॉस करने के लिए। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है हम लोग को कि a particle is projected with velocity v so that its horizontal range, horizontal plane range on horizontal plane is twice of the maximum height attained. ठीक है, आपको ये बोल रखा है कि रेंज जो है वो मैक्सिमम हाइट की कितनी है, ट्वाइस है। If acceleration is acceleration due to gravity is g, its range will be. ठीक है, सिंपल। हम लोग ये जानते हैं कि अपने पास रेंज और हाइट में क्या रिलेशन होता है, r tan theta that is equals to 4h, जिसमें से r की वैल्यू इसने बोल दी कि r कितना है अपने पास 2h, ये हो जाएगा अपने पास tan theta that is equals to कितना हो जाएगा 4h। H से h cancel, 2 से 4 कैंसिल, 2 टाइम, तो tan theta की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, that theta will be equals to 2, या इसको अपन लिख सकते हैं 2 अपॉन 1। अपने को क्वेश्चन में कैलकुलेट करना है रेंज। रेंज रेंज होता है हमारे पास 2 u square sine theta cos theta upon क्या रहेगा अपने पास g।
Two u square sine theta cos theta upon g, आपको रेंज कैलकुलेट करनी है। अपने को टेन थीटा दिया हुआ है, अपने को टेन थीटा से साइन थीटा और कॉस थीटा कैलकुलेट करने हैं। तो sine theta cos theta calculate करने के लिए टेन, ये क्या हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा अपने पास बेस। परपेंडिकुलर आ गया, बेस आ गया, तो अपन हाइपोटेनियस की बात करें तो that is under root of, ये हो जाएगा टू का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा वन का स्क्वायर, तो हाइपोटेनियस अपने पास कितना हो जाएगा अंडर रूट फाइव। हाइपोटेनियस की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास अंडर रूट फाइव, तो उसके अकॉर्डिंग are की बात करते हैं तो are this is two, u की वैल्यू उसने बोल रखा है कि ये कितना है we square, इधर साइन थीटा, साइन थीटा क्या होता है perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse में ये कितना हो जाएगा हमारे पास two upon under root five. Cos theta क्या रहेगा base upon hypotenuse one upon under root five, upon कितना हो जाएगा हमारे पास जी। तो इसको देखें टू इंटू टू ये कितना हो जाएगा four v square upon root five into root five कितना हो जाएगा फाइव जी। टेन थीटा से sine theta cos theta calculate करने का ये प्रोसेस अपन ने देखा है और अपना जो आंसर बन रहा है that is four v square upon five g, four v square upon five g, this will be the answer of question number twelve. ठीक है, अपन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अपने पास रहेगा थर्टीन। थर्टीन बोल रहा है a projectile has time of flight t and range r, if time of flight is doubled keeping the angle of projection same what happens to the range. ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन है। एक प्रक्षेप्य का उड्डयन काल t है एवं परास कितनी है r है। यदि प्रक्षेपण कोण को समान रखते हुए उड्डयन काल को दुगना कर देते हैं, अगर प्रक्षेपण कोण को अपन क्या कर रहे हैं समान रख रहे हैं और उड्डयन काल क्या कर रहे हैं दुगना कर रहे हैं, तो परास पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अपन यहाँ पर आपको रिलेशन ध्यान रखना है कि आर टेन थीटा और उड्डयन काल का, या आर और टी का जो रिलेशन होता है, आर और टी का रिलेशन वो होता है r tan theta that is equal to G T square upon two. तो बेसिकली उड्डयन यहां पर आप लोग को ये बोला हुआ है keeping the angle of projection same, यानी कि अपन ने एंगल ऑफ प्रोजेक्शन सेम रखा, उस केस में g constant two constant angle of projection same, r is proportional to क्या हो जाएगा टी स्क्वायर। अब इसने बोला है कि time of flight is doubled, इसको अपन ने दो गुना कर दिया तो दो का स्क्वायर होगा तो रेंज क्या हो जाएगी हमारे पास r dash will be equal to four r, range क्या हो जाएगी चार गुना हो जाएगी। इसको टू टी कर दिया, टू टू कर दिया तो टू टी का होगा स्क्वायर, टू टी का स्क्वायर अपने पास क्या मिलेगा फोर टी स्क्वायर, यानी कि रेंज आपकी कितनी हो जाएगी चार गुनी हो जाएगी, four r. Done. Question next, question number fourteen पर बात करते हैं। क्वेश्चन फोर्टीन हमारे पास बन रहा है, ये बोल रहा है that the maximum height attained by projectile is increased by five percent. एक प्रोजेक्टाइल की हाइट को पांच परसेंट से अपन ने इंक्रीज किया है, keeping the angle of projection constant. ठीक है, एंगल ऑफ प्रोजेक्शन सेम रखा है। What is the percentage increase in horizontal range?
डन। रेंज और वापस से आपको प्रोजेक्टाइल के रिलेशन में एक बार लिखवा देता हूं, ये रिलेशन रहता है r tan theta that is equals to four h that is equals to G T square upon रहता है 2। ये रिलेशन आप प्रोजेक्टाइल की चीजों को सॉल्व करने के लिए यूज कर सकते हैं, जिसमें अगर अपन यहां पर बात करते हैं तो keeping angle of projection constant, what is the percentage increase in horizontal range. अपने को हाइट और रेंज में बात चल रही है तो हाइट और रेंज वाला रिलेशन उठाते हैं, that is r tan theta that is equals to four h. यहां पर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कांस्टेंट रखा है, 4 कांस्टेंट है, तो r is proportional to क्या हो जाएगा, h। R is proportional to h। अब इसमें 5% का इंक्रीज किया है तो इसमें भी कितना परसेंट का इंक्रीज होगा, 5% का इंक्रीज होगा, ठीक है। तो height attained of projectile is increased by 5%, the percentage increase in range will be 5%. Question number 14, answer number 3, 5%. चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 15 पर। क्वेश्चन नंबर 15 हमें बोल रहा है that two paper screens A and B are separated by 150 meter. ठीक है, दो स्क्रीन है जिनके बीच में डिस्टेंस कितनी दे रखी है हमने को, 150 मीटर की डिस्टेंस दे रखी है, 150 मीटर। डन। एक a bullet crosses A and B, ठीक है, ये अपने पास इसको ए बोल देते हैं, इसको बी बोल देते हैं। एक बुलेट यहां से ए और बी को क्या करती है, क्रॉस करती है। The hole in B is 15 centimetre below the hole in A. इस पर होल इस जगह बनता है तो उस पर ये थोड़ा ऐसे मूव करती है और ये यहां पर बी में होल बनता है। तो ये जो डिस्टेंस दे रखी है इन दोनों होल्स के बीच में डिस्टेंस, ये 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस है। 15 सेंटीमीटर को अपन 0.15 मीटर लिख देते हैं, ठीक है। If the bullet is travelling horizontally, if the bullet is travelling horizontally at the time of hitting A, हाँ ठीक है, A पर हिट कर रहा है तब ये horizontally लेस से u velocity से चल रहा है, then the velocity of bullet at, at A is, तो A पर आपको इसकी वेलोसिटी क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, ठीक है। ये एकदम हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल का क्वेश्चन है जिसमें हमारे पास डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी ये रहेगा। हम ये जानते हैं कि x direction में डिस्प्लेसमेंट जो होता है S x that is equals to U x into क्या हो जाएगा t, x direction में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट इन x direction कितना है अपने पास 150, और u x की वैल्यू हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की वेलोसिटी अपने को कैलकुलेट करनी है और t की वैल्यू t। इधर अपन y direction में डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं तो sy क्या होता है, uy। अब y direction में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, तो uy की वैल्यू जीरो, तो बा-, बाकी बचा हुआ कितना हो जाएगा one by two A Y T square. A Y, y direction में acceleration, this A Y is equal to g, तो अपने पास displacement in y direction will be equal to half g T square. और इस डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू y direction में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है हमारे पास, this is 0.15, ठीक है, ये हो गया मेरे पास वन बाई टू, जी की वैल्यू भी ले लेता हूं 10 और टी स्क्वायर, तो टी की वैल्यू यहां से देख लेता हूं मैं कितना हो जाएगा, ये टी की वैल्यू 150 अपॉन कितना हो जाएगा यू।
तो t की वैल्यू अपने पास हो जाएगा 150 अपॉन u का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, 150 अपॉन u का स्क्वायर। इसको अगर अपन देखें तो हमारे पास चीजें जो है u square calculate करना है, ठीक है। U square को देखें अपने पास क्या हो जाएगा, u का स्क्वायर करके उधर शिफ्ट कर देता हूं, तो u square that will be equal to ये बन जाएगा 10 इंटू 150 का क्या हो जाएगा स्क्वायर, 150 का स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा मेरे पास 2 इंटू ये हो जाएगा 0.15, ठीक है, 2 इंटू 0.15। इधर अगर अपन आगे चलते हैं तो ये u square की वैल्यू है, इधर 0.15 इसको मैं कितना लिख सकता हूं, this will be 10 into 150 का स्क्वायर, ठीक है, अपॉन ये बन जाएगा मेरे पास 0.3, 0.3 को शिफ्ट करता हूं तो मेरे पास कितना हो जाएगा ये 100। ये सारी चीजें जो बन रही है वो u square की वैल्यू बन रही है आपके पास कितनी, 100, 150 का स्क्वायर अपॉन कितना बन रहा है 3। तो यहां से मैं स्क्वायर हटाता हूं तो इसको मैं करूंगा अंडर रूट, अंडर रूट में 100 का अंडर रूट 10, 150 का अंडर रूट अपने पास कितना रहेगा, 150 का, 150 के स्क्वायर का under root, square under root cancel, 150 upon कितना हो जाएगा अपने पास रूट थ्री। तो ये बनेगा अपने पास 1500 अपॉन रूट थ्री। U की वैल्यू जो अपने पास बन रही है, u की वैल्यू बन रही है अपने पास कितनी, 1500 अपॉन रूट थ्री। तो मैं इसको लिख सकता हूं 500 इंटू थ्री, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल करेंगे तो u की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 500 रूट थ्री। U की वैल्यू 500 रूट थ्री मीटर पर सेकेंड। इसको 500 इंटू तीन लिख सकते हैं, 3 से इसको कैंसिल किया तो 500 रूट थ्री ये अपने पास रिजल्ट रहेगा, 500 रूट थ्री। 15 का 4 आंसर 500 रूट थ्री। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन हमें बोल रहा है a ball is thrown at different angle with same speed u uh, at the same point such as the ranges are equal. Ranges equal, ranges equal का मतलब एक एंगल थीटा है और एक एंगल कितना है 90 माइनस थीटा है। If y1 and y2 are the height attained, height क्या होता है अपने पास, height u square sin square theta upon क्या रहेगा 2g। तो एक तो हाइट ये हो गई, दूसरी हाइट जो रहेगी y2 वो कितनी रहेगी u square sin square 90 minus theta upon क्या हो जाएगा अपने पास 2g। तो sin square 90 minus theta ये अपने पास क्या हो जाएगा u square, ये बन जाएगा cos square theta upon क्या हो जाएगा 2g। तो अपन को क्या करना है, y1 और y2 का सम करना है। y1 plus y2 की बात करें तो इन दोनों को मैं ऐड करूंगा, इन दोनों को ऐड करूंगा u square upon two g common, sin square theta plus cos square theta कितना हो जाएगा 1। तो अपने पास रिजल्ट जो बनेगा this will be u square upon two g, u square upon two g is the result. Done, simple question. चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन जो बोला जा रहा है वो क्या बोल रहा है, a ball is projected from ground at angle theta. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
After, after 1 second it is moving at an angle 45 degree, ठीक है, okay, with the horizontal, and after 2 second it is moving horizontal, ठीक है। What is the velocity of the projection of the ball, ठीक है। इस क्वेश्चन को अपन सॉल्व करते हैं, जो चीजें हैं उसको देखें। एक बॉल को अपन ने कुछ यहां से एट एंगल थीटा अपन ने इसको प्रोजेक्ट किया है, कुछ वेलोसिटी अपने पास u है, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसको बोल देता हूं मैं ux, इसका वर्टिकल कंपोनेंट जो है उसको मैं बोल देता हूं uy। एक सेकंड के बाद ये यहां से कुछ हॉरिजॉन्टल से 45 डिग्री के एंगल पर चल रही है, उसके बाद ये दूसरे सेकंड पर ये हॉरिजॉन्टली चल रही है और फिर ये इधर आके गिरती है, ठीक है। मैं मान रहा हूं कि सामने से डायग्राम आपको समझ में आ रहा है। इस जगह पर इसकी वेलोसिटी लेट्स से v है, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट vx और इसका वर्टिकल कंपोनेंट क्या हो जाएगा हमारे पास vy, ठीक है। एक सबसे पहले यहां पर इसका टॉप मोस्ट पॉइंट पर पहुंचने का टाइम 2 सेकंड है, यानी कि इसका ट्रेवल टाइम जो है वो 4 सेकंड हो जाएगा। 2 सेकंड जाने के, 2 सेकंड वापस आने के, ट्रेवल टाइम आपका हो जाएगा 4 सेकंड। ट्रेवल टाइम ये होता है two U Y upon G, that is equal to 4 second. तो यहां से 2 इसको अपन देखेंगे तो 2 यू वाई की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई है, 20 आ गई है, यानी कि ये यू वाई अपना कितना आ गया है, 20 आ गया है। डन। तो एक चीज अपने पास अवेलेबल हो गई। आगे it is moving, uh, what is the velocity of projection of the ball, ठीक है। आगे एक सेकंड के बाद it is moving at an angle of 45 degree, तो यहां पर टाइम जो है वो अपने पास कितना है, एक सेकंड है। इस टाइम पर अगर मेरे को वी वाई की बात करनी है, acceleration due to gravity downward direction में, वाई डायरेक्शन में, तो अपन एक सेकंड पर बात करते हैं। T is equals to 1 second जब होता है तो वाई डायरेक्शन में velocity V Y that will be equals to U Y minus क्या हो जाएगा, G T. V Y, U Y की वैल्यू ये कैलकुलेट करिए अपने पास 20 माइनस जी की वैल्यू 10 इंटू टाइम कितना है 1 सेकंड, तो 20 माइनस 10 ये मेरे पास कितना हो जाएगा 10 मीटर पर सेकंड। तो वी वाई की वैल्यू अपने पास 10 मीटर पर सेकंड। इस जगह पर एंगल 45 डिग्री है, यानी कि इधर की वेलोसिटी और इधर की वेलोसिटी क्या रहेगी, बराबर रहेगी। ये वी एक्स अपने पास कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, ठीक है। तो वी वाई की वैल्यू 10 है, एंगल 45 होने की वजह से we x की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी 10, और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो हमेशा क्या बना रहेगा, सेम बना रहेगा, यानी कि you x की वैल्यू भी कितनी रहेगी हमारे पास 10 रहेगी। तो अपने पास you x की वैल्यू आ गई है 10 और यू वाई की वैल्यू आ गई है अपने पास 20। आपको वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन पूछा है, तो इसकी वजह से रिजल्टेंट वेलोसिटी अपने पास कितनी बन जाएगी, रिजल्टेंट वेलोसिटी बन जाएगी अंडर रूट ऑफ अपने पास हो जाएगा 20 का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा 10 का स्क्वायर, अंडर रूट 20 का स्क्वायर ये हो जाएगा मेरे पास कितना 400 प्लस ये हो जाएगा 100, तो ये बन जाएगा मेरे पास अंडर रूट 500। अंडर रूट 500 को अपन लिखें तो this will be 10 under root 5। 10 under root 5 will be the velocity of projection, 10 under root 5। 17 का आंसर आएगा अपने पास 3।
डन, सिंपल क्वेश्चन है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 18 की अगर अपन बात करते हैं तो हमारे पास ये बोल रहा है a body is projected horizontally from top of a tower with initial velocity 18 metre per second. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, टावर बना देते हैं और ऑब्जेक्ट को अपन हॉरिजॉन्टली यहां से फायर कर देते हैं। ये कितना है, 18 मीटर पर सेकेंड से। It hits the ground at angle 45 degree. ये ऐसे ग्राउंड पर आता है और ये ग्राउंड पर यहां पर 45 डिग्री पर प्रोजेक्ट स्ट्राइक करता है, 45 डिग्री। ठीक है, what is the vertical component of velocity? Simple, यहां पर अभी बात करिए अपन ने, इधर इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रहेगा, ये vx रहेगा, पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो आपके पास वेलोसिटी क्या रहेगी, सेम ही रहेगी, तो ये 18 है। इस टाइम पर वर्टिकल कंपोनेंट vy रहेगा, एंगल 45 है, यानी कि vy और vx क्या रहेंगे, बराबर रहेंगे। ये बराबर क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि ये रिजल्टेंट आपका vy, ये vy इधर बनेगा, इसको पैरेलल शिफ्ट करके लेके आता हूं, ये वेलोसिटी आपकी फाइनल बनेगी। तो basically this is vx, this is vy और ये आपका रिजल्टेंट वेलोसिटी वेक्टर है। ये एंगल 45 बोल रखा है, तो tan 45 या tan theta that will be equals to vy upon vx हो जाएगा। तो ये 45 है तो आपके पास vy और vx की वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी। Vx की वैल्यू अपने पास 18 है तो vy की वैल्यू भी कितनी रहेगी, 18 ही रहेगी। ठीक है, तो this will be 18। Angle from horizontal का इक्वेशन अगर आप देखें तो angle from horizontal that is always given by tan theta Vy upon क्या हो जाएगा अपने पास Vx, horizontal से बनने वाले एंगल की इक्वेशन। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 हम लोग को बोल रहा है that a body is projected with velocity v1 from the point A as shown in figure. ठीक है, यहां से एक ऑब्जेक्ट को फेंका है 30 डिग्री के एंगल पर, and a body is projected vertically upward from B, ठीक है, with velocity v2. The point B lies vertically below the highest point of first body. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे, both bodies to collide v2 upon v1 should be. दोनों ऑब्जेक्ट के लिए कोलाइड होने के लिए v2 और v1 की का जो रेशियो रहेगा वो क्या रहेगा? कोलाइड होने के लिए इसकी ये इधर की तरफ वेलोसिटी है, कोलाइड होने के लिए इसकी इस वेलोसिटी का वर्टिकल डायरेक्शन में जो कंपोनेंट रहेगा, इधर इधर बनेगा cos theta, इधर बनेगा sin theta, v1 sin 30। इसकी वेलोसिटी का वर्टिकल कंपोनेंट इसकी वेलोसिटी की क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, तभी इनके बीच में कोलिजन पॉसिबल है। कहने का मतलब v1 sin 30 की वैल्यू जो है वो किसके बराबर होनी चाहिए, v2 के बराबर होनी चाहिए। आपको पता करना है किसकी वैल्यू, v2 upon v1, तो इसको शिफ्ट कर देता हूं इधर, v2 upon v1 जो रह जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास, sin 30 के बराबर। sin 30 is 1/2, तो sin 30 is 1/2, answer number 3। Simple question, collision के लिए वेलोसिटी के कंपोनेंट जो है वो बराबर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है अपने को, A lift in which a man is standing moving upward with velocity 10 meter per second. एक लिफ्ट ऊपर जा रही है और इसकी वेलोसिटी आपको 10 मीटर पर सेकंड दी हुई है। A man drops a coin from height 2.5, uh, 2.45 meter from the floor of the lift. It reaches to the floor of the lift after time. ठीक है, जो चीज बोल रखी है, ये रहा हमारे पास लिफ्ट, एक बड़ा सा लिफ्ट बना देते हैं। इस लिफ्ट की वेलोसिटी ऊपर की तरफ कितनी है, 10 मीटर पर सेकेंड है। यहां से एक कॉइन को आप ड्रॉप करते हैं, ठीक है, man drops a coin from height इतना, जिसमें ये हाइट कितनी है अपने पास, this height is 2.45, ठीक है, from the floor of the lift. It reaches to the floor of the lift after the time. It reaches to the floor of the lift. अगर अपन यहां पर बात कर रहे हैं, ये कॉइन जब अलग हुआ तब इसकी इनिशियल वेलोसिटी लिफ्ट की वेलोसिटी के बराबर होगी, यानी कि कॉइन की इनिशियल वेलोसिटी और लिफ्ट की इनिशियल वेलोसिटी या लिफ्ट की वेलोसिटी क्या रहेगी, सेम रहेगी। अपने को यहां पर ये बात करना है कि ये इस फ्लोर पर कब स्ट्राइक करना है, अपन को, अपन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे लिफ्ट के रेस्पेक्ट में, ठीक है। लिफ्ट के रेस्पेक्ट में initial velocity of coin with respect to lift will be zero, क्योंकि लिफ्ट 10 मीटर पर सेकंड से चल रही है और कॉइन की जो इनिशियल वेलोसिटी रहेगी वो भी 10 मीटर पर सेकंड रहेगी, तो initial velocity of coin with respect to lift will become zero, ठीक है। अगर मैं बात करूं displacement of coin with respect to lift, तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में ये कॉइन यहां पर है, लिफ्ट के रेस्पेक्ट में कॉइन को यहां पर इतनी हाइट नीचे आना है, यानी कि इसका जो डिस्प्लेसमेंट डाउनवर्ड डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव कंसीडर करूं तो मेरे को इसका डिस्प्लेसमेंट करवाना है 2.45 metre with respect to lift, ठीक है। अब आगे, जिस टाइम कॉइन हवा में है तो acceleration of coin with respect to lift ये हो जाएगा हमारे पास acceleration of coin minus acceleration of lift. Acceleration of coin, coin हवा में है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उस पर है, और लिफ्ट कांस्टेंट वेलोसिटी ऊपर से ऊपर जा रही है, यानी इसकी, इसका एक्सेलरेशन कितना है, जीरो है, यानी कि आपके पास acceleration of coin with respect to lift will become 9.8 या जी हो जाएगा, जी की वैल्यू 9.8 लेनी है। डन। तो अब अपन लगा देते हैं equation of motion. Equation of motion क्या है, s is equals to ut plus अपने पास क्या हो जाएगा 1/2 at square. Displacement करवाना है अपने को 2.45, इनिशियल वेलोसिटी अपने पास relative initial velocity 0 plus 1/2, acceleration is 9.8, इधर हो जाएगा अपने पास कितना टी स्क्वायर, ठीक है। इसको इधर भेजता हूं, इसको इधर भेजूंगा तो ये कितना हो जाएगा 4.9, that is equals to 9.8 into हो जाएगा टी स्क्वायर। 4.9 से 9.8 टू टाइम्स कैंसिल, टी स्क्वायर की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी 1/2, तो यहाँ से टी की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी 1 upon under root two, 1 upon under root two. Question को अपन ने लिफ्ट के रेस्पेक्ट में सॉल्व किया है और अपना जो आंसर बनेगा that will be 1 by root two second. Simple, बढ़िया क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 जो बोल रहा है वो देखते हैं क्या है।
Four person initially at the four corners of the square whose sides are equal to A, ठीक है, अपने पास चार आदमी हैं, वो एक स्क्वायर की साइड पर इस तरह से साइड अपने पास ए है, ये इस तरह से मूव करते हैं, ये v velocity से चलता है लेस से, ये भी v velocity से चलना शुरू करता है, ये भी v velocity से चलना शुरू करता है और ये भी v velocity से चलना शुरू करता है। ये इस तरह से चलना शुरू करते हैं कि ये सब एक दूसरे को देख रहे हैं, ये सब एक दूसरे को देख रहे हैं, तो ये भाग रहा है इधर रहा है, ये सामने वाले को देख रहा है, सामने वाला इधर भाग रहा है, तो यहाँ पर ये सब जब एक दूसरे को देख रहे हैं, इधर देखते हुए भाग रहे हैं, तो ये इस तरह से, इस तरह से मूव करते हुए, इस तरह से मूव करते हुए इस स्क्वायर के सेंटर पर आके मिलेंगे, ठीक है। तो आपको ये पूछा है the, the four person will meet after the time, ये कितने टाइम के बाद में एक दूसरे से मिलेंगे, ठीक है। तो देखो आदमी यहां से इस जगह से इस जगह पर आया है, तो मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लूं, तो आपका यहां से यहां तक का डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, x, ये हो जाएगा। X की वैल्यू, x कितना हो जाएगा हमारे पास, this x is a by root two, ठीक है, x is a by root two. Displacement आपके पास ये रूट टू ए रहना है पूरा, तो ये हाफ जो रहेगा वो a by रूट टू रह जाएगा। ये एंगल अपने पास कितना रहेगा, 45 डिग्री। तो अगर अपने को टाइम कैलकुलेट करना है तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन वेलोसिटी। अब वेलोसिटी तो इधर की तरफ है, तो वेलोसिटी का इधर वाला कंपोनेंट जो रहेगा वो इस डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या रहेगा, रेस्पॉन्सिबल रहेगा, ठीक है। तो वेलोसिटी v अपने पास इधर की तरफ थी, इनिशियल वेलोसिटी, इस वेलोसिटी का इधर वाला कंपोनेंट इसको इधर लेके जाएगा, इस वेलोसिटी का इधर वाला component that will be v cos 45, v cos 45, ठीक है। X की वैल्यू, x की वैल्यू आपके पास कितनी है, a by root two, और v cos 45 की वैल्यू कितनी है अपने पास, वन अपॉन रूट टू। तो रूट टू से रूट टू कैंसिल, हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा वो a by v रहेगा, a by v। Done. Question number 21, answer number 1। Simple है, जिधर डिस्प्लेसमेंट हुआ उधर की वेलोसिटी का जो कंपोनेंट रहेगा उस डिस्प्लेसमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 हम लोग को बोल रहा है a motor boat covers a given distance in 6 hours moving downstream the water, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। It covers the same distance 10 hours moving upstream in the water, ठीक है। The time taken, time it takes to cover the same distance in still water, ठीक है। डाउनस्ट्रीम में अगर अपन बात करते हैं तो डाउनस्ट्रीम में let us consider ये अपने को x distance cover करनी है, ठीक है। तो x distance downstream में जो वेलोसिटी होती है हमारे पास, वो वेलोसिटी क्या होती है, VR plus VMR। कहने का मतलब रिवर वेलोसिटी और स्विमिंग वेलोसिटी डाउनस्ट्रीम में दोनों ऐड हो जाती है, और अपने को डिस्टेंस कवर करनी है x, तो अपने पास क्या हो जाएगा, लगने वाला टाइम, लगने वाला टाइम क्या हो जाएगा, t that is equals to distance upon speed, और डिस्टेंस अपॉन स्पीड कितनी है अपने पास, VR plus कितना हो गया, VMR। इसकी वैल्यू कितनी दे रही है हमने को, 6R।
ठीक है, अब अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम में ये सेम डिस्टेंस अपने को कवर करनी है एक्स, आदमी इधर स्विम कर रहा है, वी एम आर इधर की तरफ है, रिवर वेलोसिटी इधर की तरफ है। तो अपस्ट्रीम में अपने पास जो वेलोसिटी बनती है that is V M R minus क्या हो जाएगा वी आर. इधर जो टाइम लगेगा, time that is equal to x upon कितना हो जाएगा मेरे पास वी एम आर माइनस कितना हो जाएगा V R, that is equal to इसने दे रखा है 10। ठीक है, तो अगर स्टिल वाटर होता, स्टिल वाटर में सेम डिस्टेंस कवर करनी है एक्स डिस्टेंस, पर स्टिल वाटर में रिवर नहीं चल रही है, कौन चलेगा, केवल आदमी तैरेगा। तो इधर जो टाइम लगेगा वो कितना हो जाएगा अपने पास एक्स अपॉन वीएमआर। तो आपको बेसिकली एक्स अपॉन वीएमआर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है, जिसमें आदमी केवल स्विम करता हुआ जा रहा है। इधर देखो क्या है, इधर मैं क्या करता हूं, इसको देखता हूं तो V M R plus V R की वैल्यू इधर शिफ्ट करता हूं तो ये कितना हो जाएगा एक्स बटा छह। इधर देखूं तो V M R minus V R की वैल्यू बोलूं तो ये कितना हो जाएगा एक्स बटा टेन। ये दोनों वैल्यूज आ गई। ठीक है, अपने को वैल्यू, वैल्यू जो कैलकुलेट करनी है वो किसकी कैलकुलेट करनी है, एक्स अपॉन वीएमआर की। तो वी आर को एलिमिनेट करना है, वी आर को एलिमिनेट करने के लिए मैं इन दोनों इक्वेशंस को क्या कर देता हूं, ऐड कर देता हूं। दोनों इक्वेशंस को ऐड करूंगा तो वी आर से वी आर कैंसिल हो जाएगा, उधर बन जाएगा अपने पास two V M R that is equal to x upon six plus कितना हो जाएगा एक्स अपॉन टेन। ठीक है, तो इधर आगे x upon six plus x upon ten LCM लेते हैं तो ये मेरे पास कितना बन जाएगा, एलसीएम लेंगे तो टेन इंटू सिक्स ये सिक्सटी बन जाएगा, ऊपर बन जाएगा अपने पास सिक्सटीन एक्स, इधर बन जाएगा टू वी एम आर, टू से सिक्सटीन को कैंसिल करूं तो ये हो जाएगा एट। अपने को वैल्यू कैलकुलेट करनी है x upon V M R की, एक्स अपॉन वीएमआर, ये रहा एक्स, ये अपन अपने पास रहा वीएमआर, इसको इधर इसको इधर, तो this will be sixty upon eight. ठीक है, तो एक्स अपॉन वीएमआर की वैल्यू यहां पर जो बन रही है, इस वीएमआर को इधर 60 को ऊपर 8 को नीचे, 60 upon eight, this will be 7.5 hours. साठ, आठ सात ही छप्पन, बाकी बचा चार, तो 7.5 आवर्स। एक बढ़िया question, result will be 7.5 hours. Downstream solve किया, अपस्ट्रीम सॉल्व किया और अपने को एक्स अपॉन वीएमआर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन नंबर 23 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर 23 ये बोल रहा है कि इधर a man runs at the speed of 4 metre per second, आदमी दौड़ता कितने से है, 4 metre per second. To overtake a standing bus, एक उस एक बस खड़ी है उसको ओवरटेक करना चाहता है। When he is 6 metre behind, when he is 6 meter behind the door, bus starts moving forward and continue with the constant acceleration 1.2 meter per second. ठीक है, the man shall gain the door at time t equal to, ठीक है, तो आदमी दरवाजे के पास किस टाइम पर पहुंच जाएगा, इसका डायग्राम बनाते हैं। आदमी अपने पास ये रहा, आदमी कितने से चल रहा है, 4 से। ठीक है, आदमी की डिस्टेंस, आदमी की डिस्टेंस ये बोल रखी है अपने को कितनी, 6 मीटर की डिस्टेंस बोल रखी है। ये रही अपने पास बस, और बस आगे चल रही है कितने से, 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से। ये हो गया अपने पास बस, ये हो गया अपने पास आदमी।
तो बस के रेस्पेक्ट में आदमी को अपने को 6 मीटर आगे लेके आना है। अपन इसको सॉल्व करेंगे रिलेटिव मोशन से। देखिए क्या कर रहे हैं अपन, देखो initial velocity of man with respect to bus, that is velocity of man minus velocity of bus. Velocity of man आपको 4 दे रखी है, velocity of initial velocity of bus कितनी है 0, तो ये हो जाएगा अपने पास 4। Acceleration of man with respect to bus, acceleration of man minus acceleration of bus. Acceleration of man 0 है और एक्सेलरेशन ऑफ बस अपने पास 1.2 है, तो इसकी वैल्यू माइनस 1.2 हो जाएगी। Displacement of man with respect to bus, आदमी को बस के रेस्पेक्ट में 6 मीटर आगे लेके आना है, तो 6 मीटर अपने को आगे लेके आना है। डन, सारी चीजें अपने पास आ चुकी हैं। इक्वेशन अपन लिखते हैं, S is equals to U T plus क्या रहेगा हमारे पास 1/2 A T square. Displacement कराना है 6 मीटर, इनिशियल वेलोसिटी है 4, ये हो गया t plus 1/2 acceleration की वैल्यू, एक्सेलरेशन की वैल्यू अपने पास माइनस वन पॉइंट टू और ये कितना है अपने पास टी स्क्वायर। आगे चलाएं इक्वेशन, इधर इसको उधर भेजूंगा तो one by two, one point two upon two, इसको हो जाएगा ये मेरे पास point six T square minus four T plus का हो जाएगा मेरे पास six, that is equal to zero. इसको उधर भेजेंगे तो पॉइंट सिक्स टी स्क्वायर माइनस का फोर टी प्लस का six, that is equal to zero. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के सॉल्यूशन की अगर अपन बात करें तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो सॉल्यूशन आएगा that will be something 2.33 second. ठीक है, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस में ये आप ध्यान रखें, बस एक्सेलरेटेड है तो टाइम की दो वैल्यूज आएगी। इसने ये पूछा है कि the man shall gain the door, यानी कि आदमी बस के पास कब पहुंच जाएगा, तो पहले आदमी बस के पास पहुंचेगा तो वो टाइम आपके पास 2.33 रहेगा। पर इसका एक सॉल्यूशन और भी आएगा, आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो that will be 4.33 second. ठीक है, तो 4.33 अगर आदमी इस बस को क्रॉस करके आगे निकल जाता है तो थोड़ी देर बाद बस वापस इसको क्रॉस करेगी। ठीक है, तो 4.33 वो टाइम है जब बस इस आदमी को वापस क्रॉस करेगी। तो पहला टाइम आपको ये पूछा हुआ है कि आदमी बस को कितने में क्रॉस करेगा, तो आदमी बस को क्रॉस करेगा अपने पास 2.3 सेकंड में। अगर ऐसे ही क्वेश्चन में आपको ये पूछा जाता है कि बस आदमी को कब क्रॉस करेगी, तो बस आदमी को वापस 4.33 सेकंड पर क्रॉस करेगी। डन, बढ़िया क्वेश्चन है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 24 पर। क्वेश्चन नंबर 24 ये बोल रहा है अपने पास इधर, a particle has initial velocity of इतना, ठीक है, and a constant acceleration of this much, its speed after 1 second will be equal to, ठीक है, इसको दोनों डायरेक्शन में सॉल्व करना पड़ेगा। एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी अपने पास कितनी है, एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी 3, एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन 4, तो वन सेकेंड टाइम के बाद एक्स डायरेक्शन की final velocity that is equal to u x plus क्या हो जाएगा a x into t. Final velocity in x direction, initial velocity तीन प्लस एक्सेलरेशन चार इंटू टाइम कितना है एक, तो ये हो जाएगा सात। उसी तरह से अगर मैं वाई डायरेक्शन में बात करूं तो v y will be equal to u y plus क्या हो जाएगा ए वाई इंटू क्या हो जाएगा टी। ठीक है, वी वाई की बात करें, यू वाई की वैल्यू चार, एक्सेलरेशन माइनस का तीन और टाइम अपने पास कितना है एक, तो चार माइनस तीन अपने पास कितना हो जाएगा एक। ये हो गई वी वाई की वैल्यू एक। तो अपने को स्पीड कैलकुलेट करनी है, तो total speed v will be equal to under root of, ये हो जाएगा मेरे पास we x square plus क्या हो जाएगा वी वाई स्क्वायर, इधर अंडर रूट we x का मान सात का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा एक का स्क्वायर, ये हो जाएगा forty nine plus one under root का ये हो जाएगा फिफ्टी। अंडर रूट फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव इंटू टू लिख सकते हैं, तो ये बन जाएगा मेरे पास five under root two metre per second velocity, five under root two metre per second. Simple question है, बढ़िया क्वेश्चन है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव की अपन बात करते हैं। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव ये बोल रहा है a particle is projected with speed thirty meter per second at an angle thirty degree with the horizontal, then find the angle of the particle with the horizontal at t is equals to, uh, one point five second. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अपन अगर यहाँ पर बात करें ट्रेवल टाइम की, मैं बात करूं ट्रेवल टाइम कितना होता है two u sine theta upon क्या हो जाएगा जी। वैसे तो मैं इसको यहाँ पर you x और यू वाई से भी सॉल्व कर सकता हूं, बट देखो क्या है, टू you की वैल्यू कितनी है मेरे पास तीस, साइन मेरे पास चल रहा है ये कितना थर्टी, अपॉन क्या हो जाएगा जी, जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास टेन। ठीक है, तो इससे इसको कैंसिल किया, अपने पास ये क्या हो जाएगा टू इंटू ये हो जाएगा मेरे पास थ्री, और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन बाई टू, तो टू से टू कैंसिल, आपका ट्रेवल टाइम जो है वो तीन सेकंड आ रहा है। ट्रेवल टाइम तीन सेकंड है, इसका मतलब वन पॉइंट फाइव सेकंड पर पार्टिकल टॉप मोस्ट पॉइंट पर रहेगा। इधर तीन सेकंड लग रहा है तो इस जगह पर जो टाइम लगेगा वो कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव सेकंड। वन पॉइंट फाइव सेकंड पर टॉप मोस्ट पॉइंट पर है तो इसकी वेलोसिटी जो रहेगी वो किधर रहेगी, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रहेगी। वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रहेगी तो इसका जो एंगल रहेगा that will be zero degree. The angle of the particle with the horizontal, ये हॉरिजॉन्टल में ही जा रहा है तो एंगल कितना हो जाएगा जीरो डिग्री हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन है, इसको आप कंपोनेंट से भी सॉल्व कर सकते हैं, Vx और Vy इस जगह पर आप वैल्यू जब कैलकुलेट करेंगे तो Vy की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ही ट्रेवल कर रहा होगा पार्टिकल, तो zero degree will be the answer. Question number twenty six की बात करते हैं। Question number twenty six, a cart is moving horizontally along a straight line with constant speed thirty meter per second. एक कार्ट चल रही है, चलो कार्ट को चला जाते हैं, ये चल रही है कार्ट, कार्ट चल रही है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कितने से, तीस मीटर पर सेकंड से। ठीक है, a projectile is fired from the moving cart in such a way that it will return to cart after cart has moved eighty meter. ठीक है, कार्ट यहां पर अस्सी मीटर की डिस्टेंस, अस्सी मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करती है। एक प्रोजेक्टाइल को कार्ट से फायर किया गया है, प्रोजेक्टाइल अर्थ के रेस्पेक्ट में प्रोजेक्टाइल मोशन करके यहाँ पर आके गिर रहा है, बट बेसिकली ये तब होगा जब आप प्रोजेक्टाइल को कार्ट के रेस्पेक्ट में ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट करें, ठीक है, वर्टिकली अपवर्ड अगर अपन प्रोजेक्ट करें, ठीक है। After it has moved 80 meter, what is the speed, speed relative to the cart must be projectile be fired. तो एक तो यहाँ पर देखो पहले क्या है, कार्ट 30 मीटर पर सेकंड से चल रही है, 80 मीटर की डिस्टेंस चलानी है, तो टाइम कितना लग जाएगा इसको, 80 मीटर बटा कितना हो जाएगा 30, तो ये हो जाएगा 8/3 सेकंड, ठीक है। प्रोजेक्टाइल वापस कार्ट में ही आके गिरे, इसके लिए प्रोजेक्टाइल को आपको कार्ट के रेस्पेक्ट में, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ with respect to cart, with respect to cart आप प्रोजेक्टाइल को ऊपर की तरफ फायर करोगे तब वो ग्राउंड के रेस्पेक्ट में, क्योंकि अभी आपके पास कार्ट भी चल रही है तो प्रोजेक्टाइल ग्राउंड के रेस्पेक्ट में पैराबोलिक पाथ पर रहेगा, ठीक है। तो कार्ट के रेस्पेक्ट में इसको ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे, ये वापस नीचे आएगा, तो कार्ट के रेस्पेक्ट में प्रोजेक्टाइल केवल वर्टिकल मोशन कर रहा है और इसमें जो लगने वाला टाइम होता है वो होता है अपने पास two U upon G. T की वैल्यू उधर से अपन देखें तो this eight upon three that is equal to, ये हो जाएगा 2, ये वेलोसिटी हो जाएगी प्रोजेक्टाइल की with respect to cart, this is U upon G की वैल्यू कितनी हो जाएगी 10, तो ये हो जाएगा मेरे पास 80, इधर इसको कैंसिल करते हैं तो ये हो जाएगा मेरे पास 4, यू की value that is 10 into four, ten into four कितना होता है 40 अपॉन कितना हो जाएगा 3, 40 upon 3। This will be the velocity of the projectile with respect to cart, that is 40 upon 3, 40 upon 3 will be the solution. ठीक है, ये थोड़ा सा आपको समझना है कि प्रोजेक्टाइल ग्राउंड के रेस्पेक्ट में पैराबोलिक पाथ पर है और वापस ये आके गिर रहा है। कहने का मतलब ये तभी पॉसिबल है जब कार्ट के रेस्पेक्ट में आप उसको क्या फेंकें, वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में फेंकें, तो दोनों जो है ग्राउंड के रेस्पेक्ट में बराबर डिस्टेंस आगे की तरफ कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 26, 40 upon 3 will be the result. हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 27 जो बोल रहा है वो क्या बोल रहा है, An aeroplane is flying horizontally with the speed of itna, releases a bomb at a height of four hundred, uh, sorry, 490 uh, meter, ठीक है, from the ground. Uh, it will strike the ground at a distance, ठीक है। एक एरोप्लेन हॉरिजॉन्टली फ्लाई कर रहा है, ये ले लेते हैं अपने पास, ये हो गया अपना एरोप्लेन। ये हॉरिजॉन्टली कितने से जा रहा है, 360 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है। तो एक काम कर लेते हैं, इसको पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर देते हैं। 360 इंटू फाइव बाई कितना हो जाएगा 18, ठीक है, 360 इधर बन जाएगा ये मेरे पास कितना दो बीस, ये हो जाएगा 100 मीटर पर सेकंड, ठीक है।
कैंसिल सही किया है, ठीक है, 100 metre per second. It releases a bomb at height of इतना, ये अभी इसने एक बॉम्ब रिलीज किया है, इसकी हाइट कितनी है, 490 मीटर है, ठीक है। तो it will strike the ground at, at distance, आपको रेंज कैलकुलेट करनी है। आर, आर क्या होता है हमारे पास, आर अभी फॉर्मूला थोड़ी देर पहले अपन ने बोला था, you under root कितना होता है, टू एच अपॉन जी, ठीक है। Are you की वैल्यू आपके पास कितनी हो गई है, 100 अंडर रूट 2, एच की वैल्यू 490 आपके पास हो गई है और जी की वैल्यू अपन चूज करेंगे 9.8, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो ये मेरे पास कितना हो जाएगा, ऊपर अगर अपन देखें 490 इंटू टू ये 980 हो जाएगा और 980 को अपन 9.8 से कट करेंगे तो ये बन जाएगा अपने पास कितना, 100। आर की वैल्यू बाहर तो चल रहा है 100 और अंडर रूट ऑफ 100 को अगर अपन सॉल्व करें तो ये आएगा आपके पास 10, यानी कि 1000, और ये आएगा मीटर। 1000 मीटर का मतलब क्या हो जाएगा, 1 किलोमीटर, 1 किलोमीटर। तो 1 kilometre will be the solution. इसका रीजन ये है, अपन ने सब कुछ मीटर पर सेकंड में इसलिए कन्वर्ट किया है क्योंकि जी की वैल्यू आपके पास क्या है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर में दे रखी है, तो अपन सब चीजों को मीटर पर सेकंड में सॉल्व करेंगे, किलोमीटर में नहीं रखेंगे, ठीक है। बाकी आपको जी को कन्वर्ट करना पड़ेगा किलोमीटर पर आर वाले कॉन्सेप्ट में। आप आंसर के लिए बोल सकते हो कि सर ये किलोमीटर में तो दिया हुआ है, ये किलोमीटर में दिया हुआ है, बट इधर आपके पास जी की वैल्यू मीटर पर सेकंड में दे रखी है। थोड़ा सा आपको इसको क्या करना पड़ेगा, यूनिट कन्वर्जन करके सॉल्व करना पड़ेगा। डन। अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 अपने को बोल रहा है that is at what angle with the horizontal should a ball be thrown so that its range is related to the time of flight at r is equals to 5t square. अपन जानते हैं कि इनमें दोनों में रिलेशन क्या होता है, r tan theta that is equals to, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, g t square upon 2, ठीक है। R tan theta that is equals to g by two, g by two दस बटा दो, पांच टी स्क्वायर। तो r is equals to पांच t square, r is equals to पांच टी स्क्वायर तो दे रखा है, यानी कि tan theta की वैल्यू कितनी हो रही है, 1। tan theta की वैल्यू 1 होने का मतलब theta will be equals to 45 degree. Simple, बढ़िया क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 29 पर। क्वेश्चन नंबर 29 क्या बोल रहा है, a projectile is projected with initial velocity this much, g is equals to this, then horizontal range is. ये आपके पास x velocity हो गई, ये आपके पास y direction की इनिशियल वेलोसिटी हो गई। R क्या होता है, that is two u x u y upon क्या हो जाएगा, g। 2 u x की वैल्यू 6, u y की वैल्यू 8 अपॉन g की वैल्यू अपने पास कितनी है, 10। तो ये हो जाएगा मेरे पास, अ, 48 इंटू टू, ये हो जाएगा मेरे पास 96 अपॉन 10, तो ये बन जाएगा मेरे पास 9.6 metre. 9.6 metre will be the answer. Question number 29।
9.6 मीटर। ये सिंपल कॉन्सेप्ट है, इस तरह से जब भी दिया हुआ हो तो आप ऐसे इक्वेशन से सॉल्व करें, range will be two u x u y upon g. आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारे पास रहेगा 30। Two projectiles are fired from a same point with the same speed at angle of projection 60 and 30. Which of the statement will be true? Which statement will be true? अपने पास ट्रू स्टेटमेंट की बात करी है, ऐसे एंगल्स जिनका सम 90 डिग्री होता है उन पर रेंज हमेशा क्या रहती है, सेम रहेगी। Then their range will be same, this statement will be true. Option number, uh, अपने पास जो सॉल्यूशन रहेगा that question number 30 के लिए their ranges will be same. 60 और 30 पर रेंज क्या रहेगी, सेम रहेगी। Next, if R and H represent horizontal range and maximum height of the projectile, then angle of projection will be, अपन इतनी देर से फॉर्मूला लिख रहे हैं that R tan theta that is equals to 4h, R tan theta that is equals to 4h, तो tan theta will be equals to 4h upon R, तो theta will be equals to, ये हो जाएगा मेरे पास tan inverse, this will be 4h upon R, done. Theta will be equals to hmm, 4r, 4h upon R. This will be the solution. Tan, tan inverse, tan inverse 4h upon R. Done. Simple. ऐसे ये जो छोटे मोटे फॉर्मूले हैं इनसे आपकी क्वेश्चन चीजें बहुत सारी आसान हो जाती हैं। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 32 पर। Question number 32, the speed of a projectile at the topmost point, uh, is root 3 times of root 3 by 2 times of initial speed. The range of the projectile is p times of the maximum height attained, then p is equal to, okay. Speed of the projectile at maximum height, maximum height पर स्पीड कितनी होती है, u cos theta. ये क्या है, root three by two times of initial speed, यानी कि u से u cancel, cos theta की वैल्यू अपने पास कितनी हो जाएगी, root three by two, cos theta root three by two, यानी कि theta will be equal to 30 degree. ठीक है, अब इसने बोला कि if the range of the projectile is p times of the maximum height, range, range क्या होता है, r tan theta that is equals to 4h, r tan theta की वैल्यू, tan theta की वैल्यू अपने पास कितनी है 30 डिग्री, तो tan 30 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1 by root three, that will be equals to 4h, r will be equals to 4 under root three of h. ये बोला है that range of the projectile is p times of the maximum height, range of the projectile is p times of the maximum height, यानी कि p की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास 4 अंडर रूट थ्री, p की value that will be 4 under root three. बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है, 32 के लिए आंसर रहेगा हमारा आंसर नंबर 3। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला question, when a ball is thrown thrown up vertically With velocity of v0 it reaches a maximum height h. Uh, if one wish to triple the maximum height, then which of the uh, then the ball should be thrown with velocity. Okay, v0 velocity से हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं और ये मैक्सिमम हाइट h तक पहुंचता है, तो हम लोग यहां पर बात कर सकते हैं कि h जो रहता है वो क्या रहेगा हमारे पास, u square upon कितना रहता है 2g। तो h के लिए अपन बोल सकते हैं h will be proportional to u square, या मैं ये बोल सकता हूं कि u will be proportional to under root h। Height कितने पर पहुंचानी है उसके अकॉर्डिंग वेलोसिटी जो रहेगी, that velocity will be proportional to under root h। U is proportional to under root h, और अपने को क्या करना है, ट्रिपल द मैक्सिमम हाइट करना है। ट्रिपल द मैक्सिमम हाइट करना है, तो हाइट को ट्रिपल करने के लिए आपको वेलोसिटी जो है दैट शुड बी, अभी अगर अपन बोले u2 upon u1 that will be equal to under root of अपने पास क्या हो जाएगा h2 upon h1। u2 की वैल्यू पता करनी है, इनिशियल वेलोसिटी अपने पास v0 है, दैट इज अंडर रूट, ये करना है अपने को ट्रिपल द हाइट करना है, तो ये हो जाएगा 3h अपॉन h, तो ये h हो जाएगा। तो यहाँ पर u2 की वैल्यू जो हो जाएगी that will be under root three of v0, under root three v0। Done, बढ़िया क्वेश्चन, सिंपल, रूट थ्री v0। यहाँ पर ये दोनों टाइप से पूछा जाता है, कभी हाइट को ट्रिपल करना है, कभी वेलोसिटी ट्रिपल कर दी तो हाइट कितनी टाइम्स हो जाएगी, ऐसा भी पूछा जाता है। तो उस टाइम पर हाइट नाइन टाइम्स हो जाएगी। तो इसको सॉल्व करने में आप थोड़ा सा ध्यान रखें। डन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, 34। क्वेश्चन नंबर 34 अपने पास क्या बोल रहा है, river a projectile is projected at, uh, with velocity of 30 meter per second at an angle of tan inverse 3 by 4। ठीक है, tan inverse 3 by 4 angle है। After 1 second the projectile is moving at angle theta to the horizontal where tan theta will be equal to। ठीक है, एक सेकंड के बाद की बात बोल रही है, थोड़ा इसको सॉल्व करना पड़ेगा, चलो सॉल्व करते हैं। अपने पास थीटा की वैल्यू जो हो गई है, थीटा की value tan theta, tan theta 0 that will be equal to 3 by 4। Theta 0 की वैल्यू 3 बाई 4 है, यानी कि थीटा 0 जो हो चुका है 3 बाई 4, 3 बाई 4 का मतलब होता है 37 डिग्री, 4 बाई 3 का मतलब 53 डिग्री, 37 डिग्री। तो प्रोजेक्टाइल को अपन ने फायर किया है कितने से, कुछ 30 मीटर पर सेकेंड से, और इसका एंगल जो है that is 37 degree. After 1 second the particle is moving at angle theta. तो एक सेकंड के बाद पार्टिकल की जो सिचुएशन है वो कुछ ऐसी है, ये अपने पास एक सेकंड, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो कांस्टेंट रहेगा। तो अगर अपन you x की बात करें, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वो कितना अपने पास 30 cos 37, cos 37, 30 into ये हो जाएगा मेरे पास कितना 4 बाई 5, cos 37 रहता है हमने पास 4 बाई 5, तो ये बन जाएगा मेरे पास 5 6 इंटू 4 कितना हो जाएगा ये मेरे पास 24।
इसी तरह से मैं uy की बात करूं तो uy 30 sign बन जाएगा मेरे पास 37 और इसकी वैल्यू जो हो जाएगी 30 इंटू ये बन जाएगा थ्री बाई फाइव, तो ये बनेगा मेरे पास कितना three by five, six into three, ये बन जाएगा मेरे पास 18। तो y direction में, x direction में जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी हो गई है 24, y direction में इसकी इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगी अपने पास 18। डन। अपने को ये बोला हुआ है एक सेकंड पर, तो x direction की वेलोसिटी तो कितनी रहेगी 24 ही रहेगी, पर y direction की वेलोसिटी जो रहती है वो क्या रहती है vy that is equals to uy minus क्या हो जाएगा gt। तो uy की वैल्यू अपने पास कितनी है 18 माइनस g की वैल्यू कितनी हो जाएगी 10, और टाइम दे दिया एक सेकंड, तो 18 माइनस 10 कितना हो जाएगा 8, ठीक है। तो 18 माइनस 10 8 हो जाएगा और उसकी वजह से इसका हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल क्रिएट होगा। हॉरिजॉन्टल के एंगल की अपन ने बात करी थी tan theta that will be equals to vy upon क्या होता है vx। Vy की वैल्यू कितनी चल रही है 8 और vx की वैल्यू कितनी हो चुकी है, vx की वैल्यू हॉरिजॉन्टल में ये बन जाएगा मेरे पास 24, 8 upon 24 this will be equals to 1 upon 3, 34, tan theta will be equals to 1 upon 3। एक सिंपल कॉन्सेप्ट जिसको अपन ने सीधा सीधा यूज किया, दोनों डायरेक्शन में क्वेश्चन को अपन ने अलग अलग सॉल्व किया। एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, वाई डायरेक्शन में रिटार्डेशन है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो tan theta अपने पास कितना हो जाएगा, where tan theta will be equals to 1 upon 3। 34 complete. Question चलते हैं 35 पर। 35 क्या बोल रहा है, the equation of motion of a projectile are given by x is equals to 36t and 2y is equals to this equation, the angle of projection is. Angle of projection का मतलब ये है कि t is equals to 0 पर उसकी वेलोसिटीज के बीच में बनने वाला एंगल y direction और x direction में। इधर देखो क्या करूं, ये x direction का डिस्प्लेसमेंट है तो vx की वैल्यू बोलूं तो ये कितना हो जाएगा 36, इसका डिफरेंशिएशन। इधर अपन बात करें 2, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये vy हो जाएगा 96 का डिफरेंशिएशन एक बार 96 और इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 2 इंटू नाइन पॉइंट एट इंटू कितना हो जाएगा ये t, ठीक है। तो vx तो अपने पास कितना हो गया 36 ही हो गया, और इसमें इनिशियल वेलोसिटी की बात करनी है तो आप t is equals to क्या करेंगे, इनिशियल टाइम पर बात चल रही है, द एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पूछा है तो एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन कब होता है t is equals to 0 पर, तो इसमें अपन t is equals to 0 put करेंगे तो 2vy will be equals to 96। ये टर्म आपके पास क्या हो जाएगी, ये टर्म 0 हो गया, ठीक है। तो यहां से vy की वैल्यू हो जाएगी 96 upon 2 that will be equals to 48। Angle of projection tan theta that will be equals to अपने पास क्या हो जाएगा vy upon क्या हो जाएगा vx, vy की value that is 48 upon vx की value that is 36। Angle of projection tan theta This will be <clears throat> 4, this will be 3, 12 3 जा 36, 12 4 जा 48, 4 बाई 3। ये जो tan theta, this will be theta 4 by 3। तो थीटा अपने को आंसर जो दे रखा है वो साइन में दे रखा है, अपन ने कैलकुलेट किया है टेन थीटा, तो अपने को देखना है theta, this is tan theta 4 by 3 का मतलब ये कितना है, 53 डिग्री का एंगल है, 53 डिग्री। अब अपन बात करते हैं साइन 53 डिग्री, साइन 53 की जो वैल्यू होती है वो होती है अपने पास 4 बाई 5। तो थीटा जो बन जाएगा, theta will be equals to sine inverse 4 by 5, sine inverse 4 by 5, theta will be equals to sine inverse 4 by 5। Sine अपने को एंगल पता चल गया 53 डिग्री, 53 डिग्री पता चल गया, तो साइन 53 की वैल्यू कितनी होती है, साइन में बड़ी वैल्यू, तो साइन में 53 कितना होगा 4 बाई 5, तो थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास साइन इनवर्स 4 बाई 5। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, 36 पर चलते हैं। 36, Which of the following is the graph between height of the projectile and time t when it is projected from the ground? एक प्रोजेक्टाइल को अपन ने ग्राउंड से प्रोजेक्ट किया है, ठीक है, तो ग्राउंड से प्रोजेक्ट करने पर आपके पास सिचुएशन क्या रहती है, ग्राउंड से प्रोजेक्ट करने पर प्रोजेक्टाइल ऐसे जाता है और वापस इस तरह से आएगा, ठीक है। तो टाइम के साथ, टाइम के साथ प्रोजेक्टाइल की हाइट पहले धीरे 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 क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, फिर हाइट वापस क्या होगी, टाइम के साथ कम होगी, और ट्रेवल टाइम के बराबर टाइम पर हाइट वापस कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ऐसा ग्राफ जिसमें हाइट बढ़ती जा रही है, मैक्सिमम हो रही है और वापस क्या हो रही है, जीरो हो रही है, this will be the projectile. ये प्रोजेक्टाइल जो रहेगा ये ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्टाइल रहेगा। अगर टावर से पूछा जाता तो टावर से पहले हाइट एच होती और फिर धीरे धीरे क्या होती जाती, हाइट कम पड़ती जाती। तो टावर से और ग्राउंड से दोनों का ग्राफ, ये जो ऊपर वाला ऑप्शन है ये टावर वाला, टावर से प्रोजेक्शन का ग्राफ है, और नीचे जो है ये ग्राउंड से ग्राउंड का प्रोजेक्टाइल का ग्राफ है। तो अपना जो आंसर रहेगा that will be 3, question number 36। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। हमें ये बोला जा रहा है that a projectile fired from level ground at angle theta above the horizontal. एक प्रोजेक्टाइल को हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर फायर किया है, and the elevation angle phi of the highest point as seen from the projection point is related to theta by the relation. Okay, इसके लिए पहले तो अपन यहाँ पर जानते हैं कि रेंज और हाइट में क्या रिलेशन होता है, r tan theta that is equals to 4h। ठीक है, एक दूसरा अपन यहाँ पर बात करते हैं, ये प्रोजेक्टाइल अपन ने फायर किया, इसकी हाइट हो गई ये h, ये हो गई रेंज, तो ये अपने पास r by two हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा अपने पास r by two हो जाएगा।
ये जो पूछा हुआ है angle of elevation, angle of elevation का मतलब ये होता है कि आप इस पॉइंट से इस पॉइंट को अगर देख रहे हैं तो आपको किस एंगल पर देखना पड़ेगा, that is elevation angle. अपन उस प्रोजेक्शन, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन को अगर देख रहे हैं तो वो एंगल को क्या रहेगा। तो ये अपने पास अगर एंगल फाई है तो देखो ये क्या है एच, ये डिस्टेंस कितनी है आर बाई टू, तो अपन टेन फाई के लिए लिख सकते हैं tan phi will be equal to H upon कितना हो जाएगा आर बाई टू। तो tan phi that will be equal to, इसको भेज देता हूं ऊपर, ये हो जाएगा टू एच अपॉन क्या हो जाएगा R, tan phi, this will be two H upon R. इधर देखो क्या है फोर एच अपॉन आर, अगर मैं यहां से इसको शिफ्ट करता हूं तो फोर एच अपॉन आर की वैल्यू कितनी होती है, टेन थीटा होती है। तो यहां से मैं देख सकता हूं कि टू एच अपॉन आर की जो वैल्यू रहेगी that will be tan theta upon क्या हो जाएगा टू, यहां से टू लेके एक डिवाइड कर दिया। तो बेसिकली यहां से अगर अपन देखें तो टेन, टेन फाइव की जो वैल्यू बनेगी टू एच अपॉन आर, और टू एच अपॉन आर किसके बराबर है, that is tan theta upon क्या हो जाएगा टू। तो tan phi will be equal to tan theta upon two, tan phi will be equal to one by two tan theta. बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छी सी बात है, इसमें चीजों को अपने यूज किया, tan phi will be equal to tan theta upon two, done. अगले क्वेश्चन पर चलते हैं thirty eight. A project, a particle is thrown with speed u, ठीक है, at angle theta with the horizontal, ठीक है, एक पार्टिकल को अपन ने फायर किया है यहां से u से एंगल कितना है theta. When particle makes an angle phi, यहां पर कोई और पॉइंट है जहां पर इसका एंगल हॉरिजॉन्टल से क्या बन रहा है फाई बन रहा है, वेलोसिटी लेस से इसकी v है, it speed changes to v, इसकी स्पीड कितनी हो जाती है v हो जाती है। तो u और v में क्या रिलेशन रहेगा, तो अपन जानते हैं कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या रहेगा, हमेशा सेम रहेगा। तो ये रहेगा u cos theta, ये हो जाएगा मेरे पास कितना v cos phi। हम लोग देख सकते हैं कि v cos phi की वैल्यू जो रहेगी that will be equals to u cos theta, v that will be equals to u cos theta into ये cos phi नीचे आएगा, cos phi नीचे आएगा तो मैं इसको लिख सकता हूं this will be sec phi। तो v will be equals to u cos theta sec phi, v will be equals to u cos theta sec phi, option number 3, done, simple. V will be equals to u cos theta sec phi. Question number 38 अपन ने कंप्लीट किया। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Four bodies P Q R S, uh, are projected with equal velocities having angle of projection 15, 30, 45, 60. The horizontal uh, with the horizontal respectively. The body having shortest range, shortest range. देखो 45 पर तो सॉरी 45 डिग्री पर अपने पास रेंज जो रहेगी मैक्सिमम रहेगी। रेंज 30 पर और 60 पर रेंज क्या रहेगी, बराबर रहेगी पर 45 से कम रहेगी, और 15 डिग्री का एंगल सबसे कम है तो रेंज क्या रहेगी, मिनिमम रहेगी। तो 15 डिग्री वाला कौन है, P है, तो P पर आपके पास शॉर्टेस्ट रेंज रहेगी। डन, सिंपल। 40 पर बात करते हैं। 40 इधर यहां पर अगर अपन देखें तो the projectile is thrown upward with velocity v0 at angle alpha. When it strikes the same horizontal plane, uh, change in its velocity is. Okay, okay, solve करेंगे इसको। एक प्रोजेक्टाइल को यहां से अपन ने u से फेंका है, एंगल अगर थीटा है तो इसका horizontal component u cos theta रहेगा और वर्टिकल कंपोनेंट अपने पास u sin theta रहेगा। इधर यहां पर इस पॉइंट पर बात करते हैं तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो अपने पास कितना रहेगा, u cos theta ही रहेगा, बट डाउनवर्ड डायरेक्शन में वर्टिकल कंपोनेंट इधर अब क्या रहेगा, u sin theta रहेगा। ठीक है, तो इसमें से अपन इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। चेंज इन वेलोसिटी क्या होता है, फाइनल माइनस क्या हो जाएगा, इनिशियल। तो फाइनल माइनस इनिशियल में u cos theta से u cos theta तो कैंसिल हो जाएगा, ये पॉजिटिव है माइनस this term. अगर अपन डाउनवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव कंसिडर करें, अपवर्ड डायरेक्शन को मैं नेगेटिव कंसिडर करता हूं, तो u sin theta minus of minus u sin theta, that will be delta v की अगर मैं बात करूं तो this will be 2 u sin theta. ठीक है, आप चाहो तो अपवर्ड डायरेक्शन को भी पॉजिटिव कंसिडर कर सकते हो, बट एक ही बात है। और अपने डाउनवर्ड डायरेक्शन पॉजिटिव कंसिडर करिए तो ये अपने पास क्या बन रहा है, रिजल्ट भी अपना क्या आ रहा है, अभी पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि ये चेंज इन वेलोसिटी किस डायरेक्शन में हुआ है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में हुआ। तो this will be 2 u sin theta, या अगर अपने पास अल्फा बोल रखा है तो अल्फा और v0 बोल रखा है तो 2 v0 sin alpha vertically downward, ये रहेगा अपना answer. 2 v0 sin alpha, this is vertically downward. आप अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव कंसिडर कर लो तो इसका रिजल्ट नेगेटिव आ जाएगा, यानी कि आप ऑटोमेटिकली आपको फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो this term minus that term, तो इधर वाला टर्म जो है this u sin theta minus minus u sin theta, तो ये आपके पास डाउनवर्ड डायरेक्शन पॉजिटिव रिजल्ट रहेगा, जो अपनी पॉजिटिव डायरेक्शन अपन ने कंसिडर कर रखी है। डन। 40 आगे 41 की बात करते हैं। 41 क्या बोल रहा है, 41 बोल रहा है हम लोग को that um, coordinate of a moving particle at any time t are given by x is equals to this and y is equals to this. The speed of the particle as time is. तो यहाँ पर velocity and x direction बोल देते हैं तो इसका differentiation 3 alpha t square वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन ये बोल सकते हैं अपन थ्री बीटा टी स्क्वायर। तो अपने पास क्या हो जाएगा, v that is equal to under root of ये हो जाएगा we x square plus क्या हो जाएगा वी वाई स्क्वायर, जिसको अगर अपन देखें तो थ्री टी स्क्वायर तो अपन क्या ले सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, ये अंडर रूट में हो जाएगा alpha square plus beta square. तो three t square common under root of alpha square plus beta square, three t square common under root of alpha square plus beta square. Done. Question number 41 हमारे पास ऑप्शन रहेगा इसका answer, correct answer 3। Question number 42 की बात करते हैं। 42, a ball is throwing, a ball is thrown upward and returns around describing a parabolic path, यानी कि अपन ने किसी एंगल पर प्रोजेक्ट किया है। Which of the following quantities remain constant? Kinetic energy नहीं चेंज हो रहा है, ठीक है। The speed of the ball, speed of the ball भी चेंज होती है। वर्टिकल कंपोनेंट ये भी चेंज होता है। अपन जानते हैं कि प्रोजेक्टाइल की मोशन में हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा उसका क्या बना रहेगा, सेम होगा, ठीक है। तो 42 का आंसर रहेगा the horizontal component of velocity. Next 43, at what angle the angle to the horizontal should an object be projected so that maximum height reached is equal to the horizontal range? अपन जानते हैं अपने पास क्या रहता है, r tan theta, r tan theta that is equals to 4h। इसने बोला है the maximum height reached is equal to the horizontal range, यानी कि रेंज और हाइट क्या है दोनों इक्वल है। तो tan theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, tan theta will be equals to 4, tan theta will be equals to 4। Question number 43 answer number 2। Done. 44 पर चलते हैं। 44, 44 जो हमें लग रहा है क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये, a ball of mass m is thrown vertically upward, another ball of same mass is thrown at angle theta to the horizontal. एक को वर्टिकली अपवर्ड फेंका है, देखो एक बॉल को अपन ने वर्टिकली अपवर्ड फेंका है और एक को अपन ने यहां से थीटा एंगल पर फेंका हुआ है। Uh, if the time of flights for both is same, time of flight अपने को सेम दे रखा है, कहने का मतलब ये ऊपर जाके यहां से नीचे आ रही है और ये यहां से जाके इधर वापस इधर आ रही है। बेसिकली ये भी एक प्रोजेक्टाइल ही है जिस प्रोजेक्टाइल का एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना होता है, ये अपने पास रहेगा 90 डिग्री और इसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अपने पास कितना है, थीटा है, ठीक है। और इसने बहुत इंपॉर्टेंट टर्म जो दी है, time of flights for both is same, the ratio of maximum height attained is, ठीक है। एक वर्टिकली अपवर्ड किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट किया है ना, तो वो भी एक प्रोजेक्टाइल ही है, बस उसका एंगल कितना है, 90 डिग्री है। तो यहां पर देखो अपन प्रोजेक्टाइल के लिए क्या जानते हैं, हाइट और टाइम में रिलेशन, क्योंकि इसने टाइम ऑफ फ्लाइट सेम दे दिया है, तो height 4h that is equal to G T square upon कितना होता है अपने पास 2।
तो 4 constant, g constant, 2 constant, h will be proportional to t square. पर इसने ये बोल दिया कि टाइम दोनों का क्या है अपने पास, time of flights for both are same. तो अगर अपन h2 upon h1 लिखना चाहते हैं तो अपन क्या लिखेंगे, t2 upon t1 का होल स्क्वायर। पर t2 और t1 दोनों क्या है, सेम है, तो h2 upon h1 कितना आ जाएगा अपने पास, वन इज टू वन। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इसको आप अगर, अ, सिंपल तरीके से सॉल्व करते हैं कि अपन यहाँ पर टाइम ऑफ फ्लाइट सेम नहीं कंसीडर करते हुए एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं तो आपका आंसर अलग आ सकता है। पर ये टर्म इसने इंपॉर्टेंट दे दी है that time of flight for both is same. Time of flight same होने का मतलब टी सेम हो गया, यानी कि इनका जो वर्टिकल कंपोनेंट है यू वाई वो दोनों सेम है, तो एच भी क्या हो जाएगी फिर सेम हो जाएगी। ठीक है, तो अपने पास रेशियो जो आएगा that is one is to one. Next question number 45, आगे बात करते हैं। A boy can throw a stone up to maximum height of 10 meter. Maximum height, maximum height कहने का मतलब ये एक मैक्सिमम हाइट तो तब होगी जब अपन इसको वर्टिकली अपवर्ड ही फेंक रहे हैं। ये मैक्सिमम हाइट अपने पास कितनी आ गई है, ये अपनी कितनी है 10 metre. The maximum horizontal distance so that boy can throw the stone up to will be. तो maximum horizontal distance, maximum horizontal distance होती है हॉरिजॉन्टल से अपना एंगल कितना होता है 45 डिग्री, तब इसकी रेंज जो रहती है वो क्या रहती है, मैक्सिमम रहती है। ठीक है, इधर देखते हैं ये 10 मीटर हाइट है, यू से फेंका हुआ है, तो अपन जानते हैं कि u square upon two g ये रहता है अपने पास height, that is equal to 10 metre. Range में बात करते हैं तो रेंज अपने पास रहता है यू स्क्वायर साइन, ये अपने पास हो जाएगा 2 थीटा अपॉन क्या हो जाएगा जी। ये अगर यहां पर बात कर रहे हैं तो रेंज आपके मैक्सिमम कितना हो गया, थीटा इज इक्वल टू 45 पर range will be maximum. Theta 45 रखेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास साइन 90 और this will be u square upon g. तो R maximum will be u square upon g. यहां से देखते हैं अपन u square upon two g की वैल्यू कितनी चल रही है, 10 मीटर चल रही है, तो we can see that u square upon g will be equal to 10 into 2, that will be 20, यानी कि u square upon g this will be equal to 20 metre. कहने का मतलब अगर लड़का बॉल को 10 मीटर हाइट वर्टिकल हाइट तक फेंक सकता है मैक्सिमम, तो वो हॉरिजॉन्टली उसको 20 मीटर मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज तक फेंक सकता है, जबकि उसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कितना होना चाहिए, 45 डिग्री होना चाहिए। तो that will be 20 metre. Done. एक बढ़िया NEET लेवल का एक अच्छा सा पेपर अपन ने अभी सॉल्व किया है। ठीक है, आपने सारे क्वेश्चंस अपने अपन ने सॉल्व किए हैं कॉन्सेप्चुअली। आप क्वेश्चंस के लिए, अगले माइनर्स की भी प्रिपरेशंस के लिए, इन सारी चीजों के लिए आप यूट्यूब, हमारा यूट्यूब चैनल जो है CLC SIKAR YouTube चैनल, उसको विजिट करिए। हम लोगों ने हर टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन किए हैं और हम लोगों ने, अ, प्रीवियस ईयर पेपर्स के भी काफी सारे क्वेश्चन सॉल्व करके रखे हुए हैं, उससे आपकी स्किल्स थोड़ी इंप्रूव होगी। हमारा पेपर कंप्लीट है, मैं उम्मीद करता हूं आपके अच्छे मार्क्स आए होंगे। This is for today, thank you very much.